हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा प्लेटफॉर्म StudyIQ IAS पे। मैं Prashant Tiwari आप सभी का स्वागत करता हूं। कैसे हो सभी के सभी? Good morning, good morning, good morning. कैसा चल रहा है सेशन सभी के? और आप सभी तो जानते ही आज good morning, good morning. Streaming शुरू होगी क्या? एक सेकेंड चेक कर लेते हैं स्ट्रीमिंग हमारी शुरू हुई या नहीं हुई है। Good morning, good morning, good morning, good morning, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हो सभी के सभी? और आज 2nd December है और हम हिंदू न्यूज़पेपर का एनालिसिस करेंगे। एक बार आवाज़ क्लियर आ रही है तो कमेंट कर दीजिए फटाफट से दोस्तों, जिससे सेशन को आगे बढ़ाया जा सके, शुरू किया जा सके। और दिन की शुरुआत जो हम कह रहे थे, क्या कह रहे थे कि समटाइम्स लेटर बिकम्स नेवर, यानी कि दोस्तों कभी कभार हम जब ये कहते हैं कि बाद में कर लेंगे, वो कभी भी नहीं होता। बाद में करने वाला कॉन्सेप्ट कभी भी नहीं है, यानी कि जो होता है अभी होता है। क्या होता है? अभी होता है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैं आपको कई बार बहुत अभी सेशन से पहले मैं ये कह रहा था कि आपको मूड नहीं, कभी भी नहीं बनेगा, आपका मन कभी भी नहीं होगा, परिस्थितियां कभी भी साथ नहीं देंगी। मैं आपको कुछ ऐसी बहुत लंबी चौड़ी बातें नहीं कर रहा हूं, लेकिन आप यहाँ पर ये समझिए, मैं 15 मिनट्स ट्रैवल करके गया स्टूडियो पर, और स्टूडियो पर ट्रैवल करके वहाँ पर क्या मिलता है हमें, इंटरनेट का इशू मिलता है सेशन के अंदर में, है ना। सेशन को डिलीट करना, फिर उसके बाद न्यू सेशन क्रिएट करना, फिर उसके बाद में ट्रैवल करके वापस आना, यानी कि परिस्थिति तो बिल्कुल भी सही नहीं थी कि क्लास ली जा सके, बिल्कुल भी नहीं थी। लेकिन क्या है, आपकी हर सिचुएशन के अंदर में आपका कैरेक्टर क्या है, आपका डिटर्मिनेशन क्या है, ये डिटरमाइन करेगा कि आप सक्सेसफुल होंगे या नहीं होंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं कि कभी भी आप जो ये कहते हैं मेरा मन नहीं हो रहा, आप कहते हैं कि माहौल नहीं मिल रहा पढ़ाई का, आप कहते हैं एनर्जी नहीं आ रही पढ़ाई की, दोस्तों कभी नहीं आएगी। ये आपको अपने हिसाब से करना पड़ेगा। और ये मोटिवेशन वाली जो ये आप तरीके हर टाइम पे मोटिवेशन के लिए घूमते रहते हैं, भटकते रहते हैं, उस चीज़ के पीछे मत भागिए। जो आपका काम है उस काम को करिए। जिस दिन आप अपना काम करते रह जाएंगे आपको अपने आप ही रिजल्ट आना लग जाएगा और सेटिस्फेक्शन होगा। सेटिस्फेक्शन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपको सेटिस्फेक्शन नहीं होगा तो एक गिल्ट रहता है, क्या रहता है, गिल्ट रहता है, वो कभी नहीं रहना चाहिए, है ना। चलें तो आज के जो इम्पॉर्टेंट आर्टिकल हैं उन सभी को देखेंगे। आज कुछ अच्छे आर्टिकल हैं और बहुत सारे आर्टिकल क्या हैं, रिपीटेड आर्टिकल हैं। बहुत सारे आर्टिकल रिपीटेड आर्टिकल हैं। जैसे आप देखेंगे क्या नाम है, इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड आर्टिकल है, आपका इन्फ्लेशन से रिलेटेड है, ये सारी की सारी चीज़ें, ये आप सीजीआई कॉलेजियम वाला, ये सारी की सारी चीज़ें क्या हैं, रिपीटेड आर्टिकल हैं। फिर भी हम इनको क्या करेंगे, देखेंगे। चलें फटाफट से आगे बढ़ते हैं सभी के सभी।
और दोस्तों ये बहुत ही खास एक इन्फॉर्मेशन है, S I P plus success in prelims 2023 ये क्रैश कोर्स लॉन्च किया गया है आपके लिए, जिसके अंदर में आप Prelims के लिए रिवीजन बहुत बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। आप सभी को यहाँ पर सब कुछ मिलेगा, सारे सब्जेक्ट जो Prelims में आने वाले हों कंप्लीट किए जाएंगे। मात्र छः हज़ार रुपये में आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। नाइनटीन्थ December से इसकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। पी आर टी लाइव कोड ही यूज़ करना है। ऐसी दोस्तों ये NCERT का कोर्स है, कोड क्या यूज़ करना है, पी आर टी लाइव कोड ही यूज़ करना है। चलें आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं अपने सेशन को। एक चीज़ और थोड़ा सा आगे बढ़ने से पहले मैंने सोचा था ये चीज़ डिस्कस करूंगा, वो चीज़ मैं अभी भी डिस्कस करना चाहता हूं। कल मेरे पास किसी का मैसेज आया सी सैट को लेकर। क्या आया? सी सैट को लेकर। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि डिस्कस करना भी चाहिए। कई सारे बच्चे सी सैट को लेकर कंफ्यूज रहते हैं। दोस्त, सी सैट के अंदर में जब हम NCERT की बात करते हैं तो हम मैथ्स की NCERT की बात हम नहीं करते हैं। जब हम NCERT पढ़ने की बात करते हैं तब हम क्या बोलते हैं, हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, इकोनॉमी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, साइंस हो गया, इस टाइप की NCERT पढ़नी है। मैथ्स क्यों नहीं पढ़ने को कहते? ये जनरल टेंडेंसी में ये कहा जाता है कि मैथ्स का जो लेवल है वो टेंथ क्लास तक का लेवल होता है। लेकिन टेंथ क्लास के लेवल यानी कि आप अगर NCERT करके चले जाओगे तो ये मत सोचिए कि आप एप्टीट्यूड यानी कि मैथ्स के क्वेश्चन एप्टीट्यूड वाले, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड वाले सॉल्व कर लोगे। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात कर रहा है तो एप्टीट्यूड का मतलब क्या कि क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी यानी कि लेस टाइम में सॉल्व करना। भले ही आपका परसेंटेज टॉपिक आएगा, उसके अंदर में क्वेश्चंस के तरीके अलग होते हैं दोस्तों, ठीक है, ठीक है, क्वेश्चंस के तरीके अलग होते हैं, उनको पूछने का आ, क्या नाम है, अप्रोच अलग होती है। तो बहुत सारे बच्चों को इसमें कंफ्यूजन थी, तो मैं आपके साथ में शेयर करना चाहता हूं कि वो कहा जाता है कि टेंथ तक के लेवल का मैथ्स आता है, यानी कि टेंथ तक के लेवल का मैथ्स का आने का मतलब क्या, आ, क्या नाम है, <clears throat> यानी कि टेंथ तक का सिलेबस, यानी कि टेंथ तक का सिलेबस। लेकिन मैथ्स जो है वो पूछने का तरीका अलग होता है। तो ये एक चीज़ क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। आ, कोई भी बुक उठा लो जो एसएससी वगैरह की तैयारी कराते हो उसको उठा लो, या कोई भी चीज़, मतलब अब तो आप देखेंगे सी सैट की क्लासेस अपने StudyIQ IAS पर भी शुरू हो चुकी हैं, कल पहली क्लास हो चुकी है, उसको देख लीजिए, मोर देन सफिशिएंट है, ठीक है। चलें तो सबसे पहला आर्टिकल अब देखते हैं, battle to bring fresh water turtles back from brink. ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं इस टॉपिक को। आप सभी जानते हैं दोस्तों, टर्टल, कछुए। अब ये न्यूज़ के अंदर में भी है, अभी ये न्यूज़ के अंदर में था। अभी आपको पता होगा बटांगुर का कछुआ हमने न्यूज़ में देखा था, साइट्स की मीटिंग हुई थी, भारत ने कहा उसको क्या करें कि उसको आप एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन वाले उसमें डालिए इंडेक्स के अंदर में। तो सबसे पहले हम इशू देखते हैं, ये इशू क्या है, टर्टल का इशू क्या है। दरअसल दोस्तों टर्टल की बहुत ज़्यादा क्या होती है, स्मगलिंग होती है, स्मगलिंग होती है। और स्मगलिंग के रीज़न कई सारे हैं। सबसे पहला स्मगलिंग का रीज़न होता है मीट, उनके मीट के लिए काफ़ी ज़्यादा स्मगल किया जाता है। दूसरा, उनके कई सारे शेल होते हैं, ऐसे कई सारे हिस्से होते हैं जिनका क्या किया जाता है, मेडिसिन के अंदर में ये कहा जाता है, ट्रेडिशनल मेडिसिन के अंदर में इनका यूज़ किया जाएगा। एक रीज़न ये भी होता है। और तीसरा रीज़न ये हो गया कि कई सारी ऐसी मान्यताएँ हैं कि उन्हें हम पेट के रूप में पालेंगे, कछुए को पेट के रूप में भी पालेंगे। ये मेजर तीन कारण ऐसे हैं जिनके कारण में क्या होती है, कछुए की स्मगलिंग होती है, ट्रैफिकिंग होती है। इसको कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे कन्वेंशन, बहुत सारी चीजें क्या करी जाती हैं, बनाई जाती हैं, ठीक है। और इसी के लिए करते हैं, आप ये देखिए ना टर्टल की, ये देखिए अभी सबसे पहले वेस्ट बंगाल पुलिस ने 270 केजी ऑफ टर्टल का कैलिपी, ये प्लीज याद रखिएगा, a gelatinous layer found in lower shell of turtle, जिसको क्या किया जाता है, ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन के अंदर में यूज किया जाता है, उसको पकड़ा है 270 केजी, कहां पर, मालदा डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। बांग्लादेश जाता, बांग्लादेश से आगे जाता। और मैं आपको बता रहा हूं जो मीट है उसके लिए बहुत ज्यादा स्मगल किया जाता है इसको, तो इसको बचाने की क्या है, बहुत ज्यादा जरूरत है। और अभी रिसेंटली क्या हुई है, मीटिंग हुई थी साइट्स की। साइट्स क्या है, कन्वेंशन, साइट्स यानी कि CITES, convention on international trade in endangered species, E S से क्या हो गया, endangered species, wild flora and fauna. Clear है, प्लीज याद रखिएगा। तो मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ये साइट्स क्या है, ये क्या करता है, जो ट्रेड होता है, जो एक्सटिंक्ट होने की कगार पर हैं या जो इंडेंजर्ड स्पीशीज हैं, चाहे वो फ्लोरा हो चाहे फोना हो, चाहे पेड़ पौधे हो चाहे जीव जंतु हो, उनको बचाने के लिए क्या किया गया, कन्वेंशन साइट्स लाया गया था। और जो जो इनको साइन करते हैं उनके ऊपर में क्या है, मैंडेटरी होता है। तो उसकी अभी क्या हुई है, मीटिंग हुई है, क्या हुई है, कॉप हुई थी, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी मीटिंग हुई। वहां पर भारत ने कहा जो बटांगुर कछुआ है उसको क्या किया जाए, हमें एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन वाले यानी कि अपेंडिक्स वन के अंदर में क्या कर देना चाहिए, ट्रांसफर कर देना चाहिए साइट्स के। तो बटांगुर कछुआ न्यूज में आ गया है और लेथ्स सॉफ्ट शेल टर्टल ये भी न्यूज के अंदर में आ चुका है। तो प्लीज याद रखिएगा अपेंडिक्स वन इस लिस्ट के अंदर में जो मोस्ट इंडेंजर्ड स्पीशीज होती हैं जिनको हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन चाहिए होता है वो साइट्स के इस कैटेगरी के अंदर में आते हैं। मतलब प्लीज याद रखिएगा साइट्स एक कन्वेंशन है, जो ये इंश्योर करता है कि फ्लोरा एंड फौना जो एंडेंजर्ड हैं उनका ट्रेड ना हो और ट्रेड को कैसे रेगुलेट किया जाए। प्लीज इस वर्ड को याद रखिएगा, रेगुलेट किया जाए, क्योंकि यूपीएससी ने एक बार ऑलरेडी ये क्वेश्चन पूछा कि साइट्स क्या करता है, ट्रेड को बैन करता है। प्लीज याद रखिएगा, ट्रेड को बैन नहीं करता है, रेगुलेट करता है कि मोस्ट इंडेंजर्ड स्पीशीज जिनके कारण में जहां पर उनका ट्रेड करके जाएगा वहां पर उनको एक्सटिंक्ट ना हो जाए, जहां से जा रहे हैं वहां पर एक्सटिंक्ट ना हो जाए, वहां पर इन्वेजिव स्पीशीज की तरह काम ना करें, यानी कि वो ट्रेड को रेगुलेट करता है, बैन नहीं करता। प्लीज याद रखिएगा इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। और इसके अंदर में तीन अपेंडिक्स हैं, यानी कि तीन तरीके के चैप्टर इन्होंने कैटेगराइज कर रखा है कि भैया अपेंडिक्स वन के अंदर में जो हम डाल देंगे जानवर जीव जंतु वो क्या होंगे, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा उनको प्रोटेक्शन की जरूरत है। अपेंडिक्स टू, फिर अपेंडिक्स थ्री। ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कितने अपेंडिक्स होते हैं, तो याद रखिएगा अपेंडिक्स तीन अपेंडिक्स होते हैं, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है, क्लियर है। दूसरी चीज याद रखिएगा, कुछ नाम है जैसे एक रेड क्राउन्ड रूफ्ड टर्टल। अब इसको क्या है, बहुत ज्यादा न्यूज में बना हुआ है तो इसको हम जानते हैं बटांगुर कछुआ के नाम से जानते हैं, लेकिन इसका ये वाला नाम भी याद रखिएगा, red crowned roofed turtle, please याद रखिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है साइट्स के अंदर में, इंपॉर्टेंट है सारी की सारी चीजें। इंडिया के अंदर में कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है, फैक्ट डिस्कस कर लेते हैं। 29 स्पीशीज हैं फ्रेश वाटर टर्टल की, 24 हैं एंड टॉर्टोइज की 5 हैं। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि टॉर्टोइज एंड टर्टल के बीच में क्या डिफरेंस होता है, टॉर्टोइज एंड टर्टल के बीच में क्या डिफरेंस होता है। तो जो टर्टल होते हैं दोस्तों वो आपके एक्वेटिक एरिया में ही रहते हैं और टॉर्टोइज जो होते हैं वो आपके टेरिशियल लैंड, यानी कि आप समझ गए होंगे इस चीज को कि वो वहां पर अपना ज्यादा समय बिताते हैं। प्लीज याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो इस आर्टिकल के अंदर में आया हुआ है, तो क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है Prelims के अंदर में कि ऐसे आपको घुमा देंगे कि टर्टल वो होते हैं जो अपना ज्यादातर समय क्या करते हैं, टेरिशियल उन सब चीजों में यानी कि लैंड के ऊपर में ज्यादा बिताते हैं, और जो आपके टॉर्टोइज होते हैं वो क्या करते हैं, अपना बहुत ज्यादा समय किस पे बिताते हैं, पानी के अंदर बिताते हैं। तो आप कह देंगे गलत है, ये वाइस वर्सा है, ठीक है, एक याद रखिएगा। दूसरी चीज, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको भी रट डालो, ये इंपॉर्टेंट चीज है, ये रट डालो, रेड क्राउन्ड रूफ्ड टर्टल। अभी क्या नाम बताया आपको इसका, रेड क्राउन्ड रूफ्ड टर्टल का क्या नाम बताया, बटांगुर कछुआ। ये हो गया। ये आपके कहां मिलता है, found only within national Chambal Gharial wildlife sanctuary, Rajasthan, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh. This is very important, ये डबल स्टार मार्क कर लो इसे। आपको ये, अब आप सोचो ये डायरेक्ट फैक्ट एनवायरनमेंट पूछा जा सकता है कि नहीं पूछा जा सकता।
कि रेड क्राउन्ड रूफ्ड टर्टल यानी कि बटांगुर कछुगा कहां पर मिलता है? ओनली पूछा है, सिर्फ और सिर्फ कहां मिलता है? National Chambal Gharial wild life sanctuary के अंदर में। और national Chambal Gharial wild life sanctuary किन स्टेट्स में है? राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश तीनों में फैला हुआ है। यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ऐसी है जो तीनों स्टेट के अंदर में फैली हुई है, तो ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है, याद रखिएगा। दूसरी चीज याद रखिएगा, और भी कई सारी स्पीशीज है, जैसे रिवर टेरापिन, जिसको हम बोलते हैं नॉर्दर्न रिवर टेरापिन। हमने वहां पर क्या देखा? बटांगुर कछुगा, ऐसे ये क्या है? बटांगुर बसगा। ये कहां पर मिलता है आपके? सिर्फ और सिर्फ सुंदरबन में मिलता है। मैं आपको एम्फसाइज नहीं कर सकता हूं कि कितनी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है ये। ये क्वेश्चन डायरेक्ट आपके एग्जाम में आएंगे, प्लीज याद रखिएगा, प्लीज याद रखिएगा। कछुगा यानी कि कछुआ, ठीक है, कछुगा, प्लीज याद रखिएगा। बटांगुर कछुगा वो क्या है आपका, वहां पर आ गया है कौन सी चीज जो अभी हमने डिस्कस करी है पीछे, ठीक है, रेड क्राउन रूफ टर्टल। आपसे पूछ लेंगे बटांगुर बसुगा, तो याद रखिएगा आपका क्या है, नॉर्दर्न रिवर टेरापिन। ये कहां पर मिलता है आपके? सिर्फ और सिर्फ सुंदरबन में मिलता है, ओनली इन सुंदरबंस। और ये आपका कहां पर मिलता है? चंबल घड़ियाल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर में। मैं बता नहीं सकता इसके ज्यादा आपको क्या इंपॉर्टेंट है, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। तो साइट्स क्या होता है? एक ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जहां पर गवर्नमेंट्स क्या करती हैं, आपस में साइन करती हैं। यानी कि 1974 के बाद में भारत इसकी ट्वेंटी फिफ्थ पार्टी बनी, उन्होंने इसको साइन किया, साइट्स को ज्वाइन किया, और वहां पर क्या करते हैं और ये इंश्योर किया जाता है कि जो जो कंट्रीज ने इसको साइन कर लिया, यानी कि जो जो इसकी पार्टी बन गई हो, इसके साथ में क्या हो, एग्री करें। ये क्या है, लीगली बाइंडिंग है। प्लीज इस पॉइंट को नोट करिए। जैसे हम बात करते हैं पेरिस एग्रीमेंट, लीगली बाइंडिंग का मतलब क्या होता है? मान के चलिए कि अगर आपने आ, कोई साइन कर लिया है, अगर लीगली बाइंडिंग होगा तो इसका मतलब आपको उसको फॉलो करना पड़ेगा, अगर नहीं करोगे तो उसके साथ में आपको परेशानी हो जाएगी। लेकिन दूसरी तरफ में जो लीगली बाइंडिंग नहीं होते हैं वो वॉलंटरी बेसिस पर होते हैं। जैसे हम पेरिस एग्रीमेंट की बात करते हैं, वो क्या है, वॉलंटरी, लीगली बाइंडिंग नहीं है। जैसे हम बात करते हैं किसकी, आपको डेजर्टिफिकेशन से रिलेटेड यूएनसीसीडी की बात करते हैं, वो क्या है आपका लीगली बाइंडिंग है। सेम ऐसे ही दोस्तों आपका जो साइट्स है वो भी क्या है, लीगली बाइंडिंग है। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। प्लीज ये पॉइंट्स नोट कर लीजिएगा, this is very important article, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, मैं इससे ज्यादा नहीं बता सकता। ठीक है, तो ये क्यों होता है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि आपके खाने के लिए, मीट के लिए, घर में पालने के लिए, कई सारे लोग तो आजकल आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे चल रहा है कि इसके कारण में वो आता है, क्या मिलते हैं, क्या घर में लक्ष्मी जी आती हैं, इस कारण से लोग कई लोग पालने लग गए हैं। तो ये भी बहुत कारण है, मतलब एक एग्जाम्पल दिया। लेकिन चाइना के अंदर में जैसे आपको बताया चाइनीज मेडिसिन के अंदर में इसका इस्तेमाल किया जाने लग गया। ठीक है, next article already repeated article है, सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड आर्टिकल है कि एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है। ये एडिटोरियल है, पेज नंबर आठ पर था, जीएस पेपर टू से हम रिलेट करेंगे। जीएस पेपर टू यानी कि जनरल स्टडीज पेपर टू, यानी कि आप सभी जानते हैं जिसके अंदर पॉलिटी।
इंटरनेशनल रिलेशन, ये सारे के सारे टॉपिक आते हैं। मेरे दोस्त, आगे बढ़ने से पहले, इस टॉपिक को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक थोड़ी सी बात करना चाहता हूं। कल एक किसी का कमेंट देखा मैंने, उन्होंने कहा कि एडिटोरियल में आप अपना व्यू ना रखें, एडिटोरियल को एज इट इज पढ़ाएं, क्योंकि उनके जो समय है वो इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल सही बात है, समय से बढ़ के कोई चीज़ नहीं होती, एक घंटा डेढ़ घंटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पर दोस्त, अगर मैं आपको एडिटोरियल के अंदर में जो बात लिखी हुई है वो इजी लैंग्वेज में समझा रहा हूं, तो ये बल्कि आपके लिए इजी होना चाहिए। आप, मैं लाइन बाय लाइन अगर आपको पढ़ना हो तो दोस्त आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको किसी और दूसरे सेशन को देख सकते हैं, बट ये चीज़ बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और आप में से अगर कोई दोस्त आप में से ये चीज़ आते हैं, ये चाहते हैं कि आप ये चाहें कि मैं आपको एक एक पॉइंट एक एक पॉइंट लिख कर दूं, एक एक पॉइंट एक एक फैक्ट लिख कर दूं, तो ये स्पून फीडिंग तो मैं नहीं कर पाऊंगा। आपको करना हो तो करिए, वरना आप जाके कहीं और पर देख सकते हैं। This is not my concern, मेरा कंसर्न बिल्कुल भी नहीं है। दूसरी चीज़, मैं मैक्सिमम लेक्चर को हिंदी लैंग्वेज में ही, मतलब जो आपके साथ में मैं डिस्कस कर रहा हूँ, ये कोई फारसी अरबी ये सब चीज़ों के अंदर में तो नहीं है, हिंदी में ही है। अब मेरी भी कुछ होती है लिमिटेशन, मैं आप ये अज्यूम नहीं कर सकते कि मेरे पास में मल्टी डायमेंशनल टाइम है, मैं एक समय पर हिंदी में भी सेशन लूँ, एक समय पर इंग्लिश में सेशन लूँ, पॉसिबल नहीं है, ना ही फीजिबल है, क्योंकि टाइम सात बजे का सेशन है, अगर रात को आठ बजे मैं सेशन लूँ तो मैं भी क्या करूँगा, पूरा पीडीएफ ऐसे तैयार करूँ, हिंदी में देख लूँ, इंग्लिश में देख लूँ, सारी चीज़ें कर लूँ, कंप्लीट पैकेज हर जगह नहीं मिलेगी। तो आप ये मैनेज कर सकते हैं, समझ लीजिए मेरे से जो मैं हिंदी भाषा में ही समझा रहा हूँ, और उसको आप क्या करें, यहां से एनालाइज कर सकते हैं। ये चीजें मेरे को बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर करनी थी, उसके बाद में आपको जैसा भी लगे उस चीज को आगे करिए, ठीक है। तो इस आर्टिकल को हम देखते हैं, ये ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट को डीलेजिटिमाइज करने का स्टैंड शुरू हो चुका है। क्या हो चुका है? सुप्रीम कोर्ट को डीलेजिटिमाइज करने का स्टैंड शुरू हो चुका है। यानी कि दोस्त वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं, वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि जितनी भी वर्ल्ड के अंदर में रजीम हमें देखने को मिलती हैं, वहां पर जब भी एग्जीक्यूटिव कंट्रोल करना चाहती है, वहां पर यह चीज हमें देखने को मिलती है कि वो सबसे पहले टारगेट करते हैं किसको, जुडिशरी को, यानी कि इंडिया के कंटेक्स्ट में हम सुप्रीम कोर्ट बोलना चाहेंगे। तो यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट जो कंसर्न आता है वो जुडिशरी वर्सेस एग्जीक्यूटिव का आता है, जो ऑलरेडी हम कर रहे हैं। जुडिशरी एक तरफ में वो बहुत ज्यादा क्रिटिकल है अपनी इंडिपेंडेंस को लेकर, वो बार-बार आरोप लगा रहे हैं कि कोलेजियम ने जो भी नाम उनको सेंड किए हैं, किसको, सरकार को, वो उसको क्या कर रहे हैं, वो उसको नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं, ना ही मना कर रहे हैं ना ही हाँ कर रहे हैं, यानी कि एक तरीके से उनको पॉकेट में रख रखा है, डिसाइड डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, जिसके कारण ये सारी चीजें हो रही हैं। दूसरी तरफ में सरकार का, आप ऑलरेडी, मैं आपको फिर बता रहा हूं, ये रिपीटेड आर्टिकल है, सरकार क्या आरोप लगा रही है कि जो कोलेजियम के अंदर में जो डिसीजन लिए जाते हैं वो किस लिए लिए जाते हैं, ऐसे लिए जाते हैं कि उनमें कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, उनमें ओपेसिटी है, वहां पर जो डिसीजन लिए जाते हैं मेरिट नहीं होता, सुप्रीम कोर्ट की अकाउंटेबिलिटी नहीं होती, किसकी, कोलेजियम की। ये सारे के सारी चीजें क्या हैं, हैं। तो इस लास्ट में क्या है, कल भी हमने ये वे फॉरवर्ड दिया था कि दोनों के दोनों इंस्टीट्यूशंस क्या हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे देश के लिए। कहानी यही चल रही है। कहानी देखिए, अगर इतिहास में देखा जाए, देखिए 1950 के बाद में देखा जाए तो अगर आप ट्रेंड देखें, जब गवर्नमेंट स्ट्रांग रही, यानी कि सिंगल पार्टी रूल एक तरीके से क्या रहा रहा है ना, तो वहां पर यह देखने को मिलता है जुडिशरी ज्यादातर समय तक क्या रही, कमिटेड रही, ठीक है, गवर्नमेंट के पर्सपेक्टिव में, ठीक है। लेकिन फिर धीरे धीरे जैसे ही कोलेशन गवर्नमेंट बननी शुरू होती है, वीक गवर्नमेंट शुरू होती है, रीजनल पार्टीज का इमरजेंस होता है, वहां पर क्या होता है, जुडिशरी थोड़ा सा स्ट्रांग होना शुरू होता है, है ना। और जब दो, एक चीज समझिए, दो एक इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस हैं और दोनों में ये होड़ चल जाए कि विच इज मोर पावरफुल, तो ये बहुत ज्यादा क्या होती है, परेशानी होती है, ठीक है, बहुत ज्यादा परेशानी होती है, ठीक है। एक और चीज यहां पर, एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट कंसर्न आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जुडिशरी हमेशा से ये कहती रही है कि जो एग्जीक्यूटिव हो चाहे लेजिस्लेचर हो, उसको इंटरफेयर नहीं करना है किसके अंदर में, जुडिशरी के काम के अंदर में। और जो लेजिस्लेचर है वो ये कहता रहता है कि भाई साहब आप ओवर रीच मत करिए। ये कंसर्न चल रहा है, दोनों के बीच में चल रहा है, और यहीं से कॉन्सेप्ट आता है सेपरेशन ऑफ पावर। क्या आता है? Separation of power. This is very important for in your constitution, separation of power, जिसको हम बोलते हैं वाटर टाइट सेपरेशन है या नहीं है, याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में बहुत बड़ा, यानी कि अभी मतलब एग्जैक्ट सेपरेशन नहीं है, अभी जो सेपरेशन है हमारे यहाँ पर दोस्त, वो ऐसा है कि चेक एंड बैलेंस वाला कॉन्सेप्ट है कि जुडिशरी चेक करती है किसको, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर को, लेजिस्लेचर चेक करता है जुडिशरी को, ये चल रहा है दोनों के बीच में। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज को समझना पड़ेगा। और कहानी क्या चल रही है, जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो आई 2014 के अंदर में, इन्होंने कहा यार आपके कॉलेजियम में बहुत समस्याएं हैं। क्या है, कॉलेजियम में बहुत समस्याएं हैं, इनको चेंज करना पड़ेगा। कॉलेजियम क्या है, कॉलेजियम का हमारे संविधान के अंदर में, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में कहीं पर भी जिक्र नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी खुद की जजमेंट के थ्रू क्या किया, कॉलेजियम का इजाद किया है, खुद से ही बनाया। तो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर में, आपके ऊपर में यह आरोप लगता है कि कॉलेजियम के अंदर में कौन है, जजेस, किसको अपॉइंट करें जजेस, यानी कि जजेस अपॉइंटिंग देमसेल्फ। इवन यूयू ललित जी ये कहते हैं कि कॉलेजियम सबसे बेस्ट सिस्टम है इस समय पर।
उससे पहले जो भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे वो ये कहते हैं कि ये नोशन बहुत ज्यादा गलत है कि कोलेजियम के अंदर में जजेस अपने आप को ही अपॉइंट कर रहे हैं। ये सब चीजें देखते हुए सरकार ने कहा कि यार एक काम करते हैं, एनजेएसी यानी कि 99 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट करते हैं और उसके तहत में NJAC national judicial appointment commission लेकर आते हैं, जिसके तहत में अब कोलेजियम के पास में पावर नहीं रहेगी रेकमेंड करने की कि किस जज को नियुक्त किया जाए, ये पावर किसके पास चली जाएगी, इसके पास चली जाएगी। 2015 के अंदर में सुप्रीम कोर्ट ने इस एनजेएसी को और इस 99 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को क्या किया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया, ये कहते हुए कि ये एक तरीके से क्या है, जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को खत्म करने की कोशिश है और जुडिशरी की इंडिपेंडेंस बेसिक स्ट्रक्चर का हिस्सा है, इसलिए क्या हो जाता है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। क्या है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। अब दोस्तों क्या हुआ, जैसे ही new chief justice of India आए उसके बाद से हमने देखा कि जो वोकल स्पैट है या जो एक दूसरे के बीच में जो बातें चल रही हैं वो ज्यादा बढ़ गई हैं। जो लॉ मिनिस्टर हैं किरण रिजिजू जी, वो लगातार आरोप लगा रहे हैं कोलेजियम के ऊपर में कि कोलेजियम ढंग से काम नहीं कर रही है, कोलेजियम ट्रांसपेरेंट नहीं है, हमें एक नए सिस्टम की जरूरत है। और दूसरी तरफ में जो सीजीआई साहब हैं वो ये कह रहे हैं कि कोलेजियम ने इतने समय से इनको नाम भेजा हुआ है, क्योंकि आपको पता है क्या हुआ है, दिक्कत क्या हुई है कि एक पिटीशन डाल दी गई है कि कोर्ट की अवमानना की पिटीशन डाल दी गई है। कहा गया है कि जो आपने नाम भेजे हैं उस पर अगर जो गवर्नमेंट है वो डिसीजन नहीं ले रही है, इस पर सुनवाई कीजिए। तो सारा का सारा मामला चल रहा है, यानी कि कोलेजियम को लेकर, अपॉइंटमेंट को लेकर बहुत सारे इश्यूज चल रहे हैं। ठीक है, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो सेपरेशन ऑफ पावर क्या होता है? अगर आप यूएस का एग्जांपल देखें तो वहां पर हम यूज करते हैं water of, water tight separation. Water tight separation का मतलब क्या कि जैसे जो वहां के प्रेसिडेंट हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं, सेक्रेटरी ऑफ सारी चीजें, मतलब आप समझिए sorry secretary of foreign, secretary of finance, सारे के सारे लोग हैं, यानी कि जो एग्जीक्यूटिव का हिस्सा है उनका कुछ भी लेना देना नहीं होता है किससे, आपके लेजिस्लेचर से। जो वहां की कांग्रेस है वो अलग लेवल पर, ये कांग्रेस से ये वाले कांग्रेस को मत समझ लेना, कांग्रेस वहां की पार्लियामेंट यानी कि कांग्रेस, उससे कोई लेना देना नहीं होता, दोनों के दोनों अलग रहते हैं। लेकिन इंडिया के अंदर में अगर हम देखें तो वाटर टाइट सेपरेशन नहीं होता है। वाटर टाइट सेपरेशन नहीं होता यानी कि जो पीएम है वो कौन है, एग्जीक्यूटिव है, है ना, लेकिन साथ में वो क्या है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी है, लेजिस्लेचर का भी हिस्सा है। तो यहां पर हम वाटर टाइट सेपरेशन को फॉलो नहीं करते हैं। ठीक है, क्लियर है? तो प्लीज याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये कॉन्सेप्ट, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि क्या कोलेजियम के अंदर में रिफॉर्म करने की जरूरत है, क्या आपको लगता है। और एक और चीज उन्होंने बहुत अच्छा क्वेश्चन उठाया कि एक तरफ में अगर आरोप ये लगाया जाता है कि सरकार अगर ये कहती है कि कोलेजियम का सिस्टम गड़बड़ है, तो पिछले 2015 से लेकर अभी तक यानी कि 7 साल 2022 तक उन्होंने कोलेजियम के अंदर में दोबारा से चेंज करने के लिए, दोबारा से एनजेसी लाने के लिए कुछ भी नहीं किया।
कुछ भी नहीं किया। और दूसरी तरफ में अगर देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट भी हमें रिलेक्टेंट नजर आता है, थोड़ा सा मतलब क्या नाम है समझने की कोशिश करेंगे कि असर्टिव नजर आता है। वो कहता है भाई कोलेजियम सबसे बेस्ट है। तो यानी कि दोनों के दोनों कहीं ऐसा ना हो कि फ्यूचर में एक डेडलॉक क्रिएट हो और अल्टीमेटली ये क्या करेगा, जो सिटीजन है उनका क्या करेगा, नुकसान करेगा। ये है पूरा का पूरा क्रक्स। तो ठीक है, अल्टीमेट सॉल्यूशन क्या हो सकता है, वही जो हम कल भी वे फॉरवर्ड दे रहे थे कि दो इंस्टीट्यूशंस इंपॉर्टेंट हैं और दोनों इंस्टीट्यूशंस को हमें क्या करना पड़ेगा, स्ट्रॉन्ग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, और जब स्ट्रॉन्ग करने की हम बात करते हैं तो हमें नो डाउट हमें क्या करना पड़ेगा, कोलेजियम के जो कंसर्न है उनको भी सॉल्व करना पड़ेगा और जो गवर्नमेंट के रेस्पेक्ट में कंसर्न है, क्योंकि ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंसिडेंसेस देखे गए कि कोलेजियम क्या करता है, जो भी नाम सजेस्ट करता है गवर्नमेंट उसके ऊपर में कोई एक्शन ही नहीं लेती। तो ये भी चीज़ हमें इंश्योर करनी पड़ेगी। कोलेजियम क्या है दोस्त, कोलेजियम का कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में कहीं पर भी जिक्र नहीं है। एक जजमेंट के बाद में कोलेजियम क्या कहती है कि सीजीआई प्लस में चार सीनियर मोस्ट जजेस ये मिलकर क्या बनाएंगे, कोलेजियम बनाएंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है? तो प्लीज याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कोलेजियम एक तरीके से क्या है, एक ग्रुप है। देखिए कहानी आप सभी को पता है, ये कहा गया, अब हमने आपको बता दिया कि क्या नाम है, सुप्रीम कोर्ट को ये पावर दी गई कि वो किसी के भी एक्शन यानी कि जुडिशरी मतलब क्या नाम है एग्जीक्यूटिव या लेजिस्लेचर के एक्शंस को क्या कर सकते हैं, नल एंड वॉइड घोषित कर सकते हैं अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन का क्या करें, वॉयलेशन करें। लेकिन साथ में ये कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस को अपॉइंट कौन करेगा, प्रेसिडेंट करेंगे। अब जब प्रेसिडेंट अपॉइंट करेंगे तो उनको ये कहा गया कि भाई साहब आपको ना अपॉइंट करते समय क्या करो, कंसल्ट कर लेना थोड़ा सा, किसके साथ में, जजेस के साथ में। चलो जी कर लेंगे। तो जब ये कंसल्ट वर्ड लिखा गया तब अब आ गया बात, अगर आपको मान के चलो कभी कोई थोड़ी सी ज्यादा इज्जत दे दे, थोड़ा सा ज्यादा चीजें कर दे, तो आपके अंदर में आएगा यार ये कंसल्ट का मतलब क्या है। कहीं इस कंसल्ट का मतलब सिर्फ यह है कि भाई साहब नॉर्मल बातचीत कर लो, करो अपने मन की, या फिर कंसल्ट जब कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में लिख गया कंसल्ट का मतलब, तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि जो मैं कहूंगा, जो जुडिशरी कहेगी वही मानना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, वही मानना पड़ेगा। इसी के ऊपर पूरा का पूरा लफड़ा चला और लास्ट में दोस्त ये फाइनल निकला कि कोलेजियम का मतलब जो कंसल्ट वर्ड है इसका मतलब क्या है, मैंडेटरी है, यानी कि जो सीजीआई है जो कहेंगे वो मानना है। और साथ में ही दोस्त क्या करना पड़ेगा, सीजीआई अकेले नहीं, प्लस में चार सीनियर मोस्ट जो जजेस हैं सीजीआई के बाद में सुप्रीम कोर्ट के अंदर में, उनको पांच लोगों को मिलाकर एक कोलेजियम यानी कि ग्रुप बना दिया जाएगा, जो अपॉइंटमेंट से रिलेटेड, मान के चलिए मेरे को कहें प्रशांत यार बहुत अच्छा पर्सन है, काफ़ी समय से वकालत कर रहा है, दस साल से ऊपर हो चुके हैं, इसको सुप्रीम कोर्ट के अंदर में एडवोकेट अपॉइंट कर देना चाहिए, जज अपॉइंट कर देना चाहिए। कौन करेगा, कोलेजियम। फिर ये नेम भेजा जाएगा किसको, लॉ मिनिस्ट्री को। इन शॉर्ट अगर कह लीजिए गवर्नमेंट को भेजा जाएगा। फिर प्रेसिडेंट साहब इस पे डिसीजन लेंगे, किसके एडवाइस पर, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की।
और फिर वो क्या करेंगे, करेंगे। ठीक है, क्लियर है? प्लीज याद रखिएगा, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरी चीज, कोलेजियम फर्स्ट इंस्टेंस में अगर कुछ भी नाम भेजता है तो वो बाइंडिंग नहीं होता है, प्लीज याद रखिएगा। पहले ही बारी में अगर भेजा गया और मैं अगर सरकार हूं, मैं कह दूं ये वाला नाम मुझे पसंद नहीं आता है, इसे दोबारा से रिकंसिडर करिए, मामला चला गया कोलेजियम के पास से दोबारा। अब मैं जिद पकड़ लूं कि नहीं भाई ये एक्स वाई जेड पर्सन बनना ही चाहिए, तो मैं अगर दोबारा नाम भेज दूं तो प्रेसिडेंट को वो चीज करनी ही पड़ेगी। ठीक है, क्लियर? ठीक है, क्लियर। सीनियरिटी एकमात्र कंडीशन नहीं होनी चाहिए, जजेस के सारी चीज़ें कुछ में इन्वॉल्व हैं, कितने नंबर ऑफ जजमेंट्स हैं, इन सब पे भी इन्वॉल्व होनी चाहिए। और एक और चीज़, ये मतलब एक और चीज़ याद रखिए, सीजीआई सबसे सीनियर मोस्ट जज बनेंगे, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में नहीं लिखा है। ये क्या चीज़ लिखी है आपको, ये एक कन्वेंशन है कि हमने इस चीज़ को कन्वेंशन बनाया है। ठीक है, क्लियर? ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पर परेशानी क्या आ रही है, जुडिशरी के अंदर में ना रिफॉर्म हो पा रहा है और जो भी रिफॉर्म करने की कोशिश की जा रही है उसको भी रोक दिया जा रहा है। और ये जो रिजिड बिहेवियर है, क्या है, जो रिजिड बिहेवियर है वो क्या कर रहा है, परेशान कर रहा है। इसी कारण से इस समय पर जुडिशरी वर्सेस एग्जीक्यूटिव वाला पूरा का पूरा माहौल बना हुआ है। क्योंकि आप एक चीज समझिएगा, यूपीएससी में एक बार क्वेश्चन आ चुका है कि क्या आप इस बात से एग्री करते हैं कि जुडिशरी कई बार काम करते करते जुडिशियल ओवररीच कर जाती है? क्योंकि देखिएगा, हमारे यहाँ पर यह चीज़ कही जाती है कि जिसका काम जो है वो वही करे, एक दूसरे में टांग मत अड़ाओ, कहा जाता है ना। तो वैसे ही दोस्त जुडिशरी से कहा जाता है कि आप जो एग्जीक्यूटिव का काम है, जो लेजिस्लेचर का काम है, उसमें आप मत आइए। और ऐसे ही जुडिशरी कहता है एग्जीक्यूटिव को, लेजिस्लेचर को, जो हमारा काम है आप उसमें मत आइए। यानी कि कोलेजियम इंडिपेंडेंट है, जुडिशरी इंडिपेंडेंट रहनी चाहिए, आप आके इसको कंट्रोल करने की कोशिश मत करो। ऐसे ही दोस्त एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर ये कहता है कानून बनाना हमारा काम है, आप कानून मत बनाइए, आप आके कोई एग्जीक्यूटिव को डायरेक्शन मत दीजिए क्योंकि हमारा काम है। तो ये मेन जो कहानी चल रही है कि कौन ज्यादा सुप्रीम है, कौन ज्यादा पावरफुल है, और दोनों तरफ में जो ये रिजिड बिहेवियर है, क्या है, जो रिजिड बिहेवियर है दोनों साइड के अंदर में, ये अल्टीमेटली क्या करेगा, हमारे जो नेशनल डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स हैं, अल्टीमेटली जो सिटीजन्स के जो मेजर कंसर्न है उनको क्या करेगा, हर्ट करेगा। ठीक है, क्लियर है? क्लियर है? किसी को भी अब किसी को डाउट नहीं होना चाहिए, मैंने इतना ज्यादा डिटेल में क्या करा, समझाया आपको। ठीक है, क्लियर है? तो ये सारी की सारी चीजें चल रही हैं और, और अल्टीमेटली लास्ट में ये कह रहे हैं कि भाई जो कहानी चल रही है इसमें तो उनको एक दूर की, मतलब क्या नाम है, एक वो नजर आ रही है, ये नजर आ रहा है कि अब सुप्रीम कोर्ट को डीलेजिटिमाइज करने की कोशिश की जा रही है। ठीक है, ठीक है, क्लियर है? तो ये सारी की सारी चीजें चल रही हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बहुत अच्छे तरीके से ब्यूटीफुली इस आर्टिकल को उन्होंने लिखा, और वैसे तो ये सेव लाइफ के फाउंडर हैं, एनजीओ है, लेकिन हम उसमें नहीं जाएंगे। बहुत अच्छे तरीके से ये आर्टिकल को लिखा गया। ठीक है, आ, क्या लिखा है कि सेफर रोड हमारे सस्टेनेबल एनवायरनमेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब कैसे कहा इन्होंने, देखिए बड़ी मज़ेदार कॉन्सेप्ट है, इन्होंने कई सारे रेफरेंस दिए। ये कहने हैं कि अगर रोड सेफ्टी पर हम ध्यान नहीं देते हैं तो उसके कारण में बहुत सारे क्या होते हैं, एक्सीडेंट होते हैं। क्या होते हैं, एक्सीडेंट होते हैं। और उस एक्सीडेंट के कारण में बहुत सारे व्हीकल से कई सारे ऐसे फ्लूइड होते हैं, ऐसे सारे कई सारे कैडमियम, हेक्सावेलेंट क्रोमियम, ठीक है, आपका मर्करी, टॉक्सिक मेटल जो है, लेड, ये सारे के सारे क्या होते हैं, ओपन में आ जाते हैं। पहली बात तो ये, और ये क्या है, टॉक्सिक यानी कि हजार्डस क्या है, पॉल्यूशन है एनवायरनमेंट को, है ना। पहला मैटर ऑफ कंसर्न ये है। दूसरा मैटर ऑफ कंसर्न ये है कि जब क्या होता है, क्रैश होते हैं, बहुत हार्ड लेवल पर क्रैश होते हैं, तो उसके कारण में क्या होता है, ये सारे के सारे व्हीकल्स, कई सारे व्हीकल्स क्या हो जाते हैं, डंप कर दिए जाते हैं। अब जब डंप किए जाते हैं तो इनको क्या है, क्योंकि हमारे यहाँ पर रिसाइकलिंग फैसिलिटीज अभी उतनी बेस्ट लेवल पर नहीं है। अब रिसाइकलिंग फैसिलिटीज इतने बेस्ट लेवल पर नहीं है तो यहाँ पर रस्ट लगने लग जाता है। स्क्रैपेज जो पॉलिसी है हमारी अभी वो इतना ज्यादा परफेक्टली काम नहीं कर रही है कि स्क्रैपेज यूनिवर्स पूरा का पूरा इंडस्ट्री लगी है, वहां पर जो आपका खराब हो गया उसको क्या करो आप, वहां पर क्या करें, स्क्रैप में क्रश करके सारी चीजें कर लो, है अभी कंसर्न है। तो एक तो ये वाला पॉल्यूशन है। दूसरा पॉल्यूशन एक और बहुत अच्छा, जब हाई स्पीड में गाड़ियां चलती हैं तो ये देखा गया, एनालिसिस देखा गया, बहुत जगह पर देखा गया, जैसे आपके यूके के अंदर में, यूरोप के अंदर में, हर जगह पर सारे के सारी चीज देखी गई, वहां पर यह चीज देखा गया कि स्पीड बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है एयर पॉल्यूशन के अंदर में। वो ये कह रहे हैं कि जितनी ज्यादा स्पीड होती है उतना ज्यादा कम, कंबशन होता है, और उतना ज्यादा जब कंबशन होता है उतना ज्यादा क्या होता है, पॉल्यूशन होता है। और इसीलिए वो क्या कह रहे हैं, इसीलिए वो कह रहे हैं कि स्पीड को हम कम कर सकते हैं क्या रोड के ऊपर में, तो अल्टीमेटली ये सब क्या करेगा, पॉल्यूशन को कम करेगा, और पॉल्यूशन को कम करेगा तो यानी कि हमारे एनवायरनमेंट पे पॉजिटिव लेवल पर क्या करेगा, कंट्रीब्यूट करेगा। अब एक और चीज समझिए, यहां से एक और बहुत इंपॉर्टेंट समझने में आती है कि रोड एक्सीडेंट जो होते हैं ओवर स्पीडिंग के कारण होते हैं। ज्यादातर जो रोड एक्सीडेंट होते हैं ओवर स्पीडिंग के कारण होते हैं। और ओवर स्पीडिंग को अगर हम कम करें, स्पीड को थोड़ा सा अगर हम कम करें, तो ना सिर्फ हम पॉल्यूशन को रोकेंगे और साथ में हम लाइफ सेफ्टी इनके ऊपर में भी ध्यान देंगे। तो यानी कि अगर आप सेफर रोड बनाते हैं, ग्रीनर रोड बनाते हैं, प्लांट लगा के बनाते हैं, थोड़ा सा जैसे एक और चीज़ देखिए, जो हम हाईवेज बनाते हैं, प्लांट्स बनाते हैं, रोड बनाते हैं, तो अगर ये चीज़ नेचुरली, मतलब ये एनालिसिस है सारा का सारा, अगर आसपास में थोड़ा सा पेड़ पौधे टाइप में रहते हैं तो ये टेंडेंसी देखी गई कि जब क्रैश होता है तो जान जाने के चांसेस कम हो जा सकती है, लेकिन वो क्रैश होने के कारण में जब वो मतलब उससे थोड़ा सा डाइवर्ट होकर दूसरी तरफ जाना होता है तो वहां पर ये एक नेचुरल बैरियर की तरह काम करता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। तो वो इन शॉर्ट ये कहने की कोशिश कर रहे हैं। आप देखिए कितना अच्छे तरीके से उन्होंने कनेक्ट किया है, यहां पर ये कनेक्ट किया है उन्होंने कि आप क्या कर सकते हैं, रोड को अच्छी क्वालिटी की बनाइए, स्पीड को थोड़ा सा कम करिए, ठीक है, और वहां पर क्या करें, आप क्या कर सकते हैं, और जो एक्सीडेंट प्रोन एरिया उनको आइडेंटिफाई करके उनको ठीक करिए। प्लस में जो लीगल, ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं सारी चीज़ें, लीगल जो मैकेनिज्म है जहाँ पर ये कहा जाता है, इंश्योर किया जाता है कि आप स्पीड के अंदर में चलें, आप सीट बेल्ट लगाकर चलें, सारी चीज़ें इंश्योर करें, उसका यानी कि लीगल जो एनफोर्समेंट है उसको आप इंश्योर कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों से आप जो नंबर ऑफ एक्सीडेंट्स हैं उनको कम करेंगे, नंबर ऑफ डेथ है उनको कम करेंगे, और अल्टीमेटली आप एनवायरनमेंट को भी क्या करेंगे, हेल्प करेंगे। ये इन शॉर्ट इसका सारा का सारा क्या है, सॉल्यूशन है। तो आप समझ पा रहे होंगे कि इंडिया में एक्सीडेंट क्यों होते हैं। पहली बात स्पीड के कारण, दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ किस लिए नज़र आती है, आप यहाँ पर ये भी चीज़ देख सकते हैं, रोड की जो कंडीशंस हैं, यानी कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंजीनियरिंग, ये भी है। दूसरी चीज़ आप यहाँ पर एक और चीज़ देख सकते हैं कि जो पीपल हैं, जो लोग हैं, उनके अंदर में अवेयरनेस नहीं है। वो ज़्यादातर उनके समय पर यह नज़र आता है हमें कि वो फाइन से, यानी कि जो चालान है उससे बचने के लिए उनको क्या करते हैं, करते हैं। तो ये जो मैं आपको कई बार कहता हूँ, जिसको हम वर्ड यूज़ करते हैं बिहेवियरल चेंजेस, अवेयरनेस लाना चाहिए सारी चीज़ों, इन सब चीज़ों के ऊपर में काम करेंगे तो नंबर ऑफ एक्सीडेंट्स भी कम होंगे और अल्टीमेटली हमारे एनवायरनमेंट को भी हेल्प मिलेगी। ठीक है, क्लियर। तो आई थिंक ये टॉपिक बिल्कुल क्लियर है। इंडिया के अंदर में अगर देखा जाए चार लाख तीन हज़ार एक सौ सोलह क्रैश हुए हैं पिछले 2021 के अंदर में, पिछले 2021 के अंदर में। आप जानकर हैरान रह जाएंगे। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। मैं रेगुलर डेली एक रोड से ट्रैवल करता हूं, उसके बगल में एक पुलिस स्टेशन है, पुलिस बूथ है। आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि आज तक पिछले आठ से नौ साल हो गए वहां की ट्रैफिक लाइट मैंने चलते हुए नहीं देखी। और वहां पर मतलब ये समझ लीजिए कि अगर आप उस रोड से जा रहे हो तो वहां पर हमेशा आपको लगेंगे ही पंद्रह से बीस मिनट एक्स्ट्रा लगेंगे, हमेशा ट्रैफिक लगा होगा। और बगल में पुलिस का वो है।
लेकिन उसके ऊपर में आप सोचिए आठ से नौ साल मोर देन सफिशिएंट टाइम है, इतना बड़ा समय है, वहां पर भी हम इस चीज को टैकल नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या हैं, आप कनेक्ट करने की कोशिश करिए। अब कई सारे लोग कहेंगे कि सर बेटर रोड कैसे हेल्प कर सकती है, तो आपको पता होना चाहिए इकोनॉमी में भी हेल्प करती है। हमारे यहाँ पर, हमारे यहाँ पर नहीं, वर्ल्ड के अंदर में दोस्तों टाइम को मनी के रूप में देखा गया है, और अगर आपका कहीं पर भी टाइम वेस्ट हो रहा है तो ये समझ लीजिए आपका एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक एजेंट के रिसोर्सेज वेस्ट हो रहे हैं। इसलिए ये इंश्योर किया जाता है कि कितना कम टाइम लगे, कनेक्टिविटी सस्टेनेबल रहे, इजीली कनेक्टिविटी रहे, ठीक है, ये सारी की सारी चीज़ हो रही हैं। तो ये आप क्या कर सकते हैं, इसको यहां से कनेक्ट कर सकते हैं, प्लस में सामान लाना ले जाना उसके अंदर में हो सकता है, ठीक है। तो मतलब आप समझ रहे हैं जो मैं आपको कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूं कि आप कितनी चीजें एक डॉट से एक डॉट मिलाते चले जाइए, आप कितने मल्टीफोल्ड वे में इस आंसर को आप लिख सकते हैं, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। तो आई थिंक ये बिल्कुल क्लियर है। आप मान के चलिए अगर बेटर रोड हो गया, आप खुद सोचिए जिस रोड का मैं एग्जांपल दे रहा हूँ वहां पर अगर किसी को हेल्थ इशू हो, वहां से कोई एम्बुलेंस अगर गुजर रही हो, उनके लिए कितनी बड़ी परेशानी है। वहां पर अगर मान के चलिए कोई फैक्ट्री अपनी लगा ले और रेगुलर उसका सामान आता जाता हो, उसके लिए कितनी बड़ी परेशानी है। वहां पर मान लीजिए कोई रह रहा हो, वहां पर अगर ये चीजें हो रही हैं तो उसका कितना टाइम वेस्ट हो रहा है। और अब इसको आप गवर्नेंस से रिलेट कर लीजिए। गवर्नेंस के अंदर में सबसे इंपॉर्टेंट रोल क्या है, ट्रांसपेरेंसी के साथ में ये इंश्योर करना कि सिटीजन का समय क्या हो, ज्यादा वेस्ट ना हो। लेकिन अगर ट्रैफिक के कारण में सिटीजन का समय वेस्ट हो रहा है तो ये किसका फेलियर है, सिस्टम का हमें फेलियर नजर आता है। सारी चीजें हैं, मतलब आप ये कनेक्ट करने की कोशिश करिए, सारी की सारी चीजें इकोनॉमी पे तो असर कर ही रहा है, लाइफ के ऊपर में तो असर कर ही रहा है, और एनवायरनमेंट के ऊपर में भी असर कर रहा है, ठीक है। देखिए आप यहां पर इस चीज को देख सकते हैं, उन्होंने ये कहा कि यूरोप के अंदर में ये हमने डाटा देखा है कि अगर आप स्पीड लिमिट को सिर्फ और सिर्फ 10 किलोमीटर पर आवर से क्या करें, कम कर दें, मतलब जो भी मान के चलिए अगर 100 है उसको आपने कह दिया 90, ये है, ठीक है, तो वो क्या है, फ्यूल को सेव करेगा, यानी कि 12 से 18% फ्यूल को सेव करेगा, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। प्लस में वो जो एमिशन होता है पर्टिकुलरली किसका, नाइट्रोजन ऑक्साइड का, पार्टिकुलेट मैटर्स का, डीजल व्हीकल से, उसको भी क्या करेगा, कम कर देगा, ये चीज उसके अंदर में, ठीक है। अब यहां पर देखिए उन्होंने कहा दूसरी जगह पर अगर देखिए एम्स्टर्डम के अंदर में एग्जांपल दिया, वहां पर उन्होंने क्या किया, 100 किलोमीटर था उसको उन्होंने 80 किलोमीटर कर दिया, ठीक है। वहां पर क्या 50% पार्टिकुलेट मैटर्स कम हो गए, वहां पर एयर क्वालिटी इंप्रूव हो गई। तो वो यही कहने की कोशिश कर रहे हैं कि आप अगर स्पीड को थोड़ा सा कम कर दें तो पॉल्यूशन के ऊपर में भी बहुत ज्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। क्लियर है? किसी को भी कोई टॉपिक इससे रिलेटेड डाउट किसी को भी कोई रह गया हो?
ठीक है, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या, लाइफ तो इंपॉर्टेंट है ही, एनवायरनमेंट भी इंपॉर्टेंट, सारी चीज़ें क्या है इंपॉर्टेंट है। और इन सब चीज़ों को अब देखिए ये कितना हमने हॉलिस्टिक तरीके से कवर किया। अगर मान के चलिए कभी रोड एक्सीडेंट के ऊपर में क्वेश्चन आ जाए तो मैक्सिमम लोग पता है किसके ऊपर में क्वेश्चन आंसर लिख के आएंगे, सिर्फ लाइफ, जान चली जाएगी। लेकिन हमने कितने लेवल पर देखा, एनवायरनमेंट भी कनेक्ट कर लिया, इकोनॉमी भी कनेक्ट कर लिया, हेल्थ भी कनेक्ट कर लिया, राइट टू लाइफ पॉलिटी से भी कनेक्ट कर लिया, सारी चीज़ें हमने यहाँ पर कर ली। ह्यूमन बिहेवियर यानी कि अब एथिक्स भी ऐड कर दो, ह्यूमन बिहेवियर यानी कि एथिक्स, सारी चीज़ें हो गई, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट आर्टिकल है मिक्स्ड बैग, कल ही पढ़ा था भाई, हो क्या रहा है, बड़ी मजेदार चीज ये हो रही है भैया। हमारी जीडीपी, मतलब एक चीज समझिए, जब इकोनॉमी के अंदर में इन्फ्लेशन होगा तब आर्टिकल सारे के सारे, अरे भैया इन्फ्लेशन हो गया, इन्फ्लेशन को रोकना बहुत ज्यादा जरूरी है, महंगाई बढ़ती जा रही है। जैसी जीडीपी कम होगा वैसे ही आर्टिकल आ जाएगा कि क्या नाम है, अरे भैया इन क्या नाम है ये बहुत ज्यादा जीडीपी कम हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। और ये मैं आपको बता चुका हूं, इनवर्स रिलेशन है दोनों के बीच में, कि जब आप जीडीपी बढ़ाने की बात करोगे यानी कि इकोनॉमिक ग्रोथ की बात करोगे, उसके लिए क्या चाहिए होता है, बाप बड़ा ना भैया, पैसा सबसे बड़ा रुपया, ऐसा करके कह लीजिए, है ना, मतलब मैंने बना लिया बस, खाली कहना याद नहीं आया, ठीक है। तो पैसा सबसे इंपॉर्टेंट है और मार्केट में कितना पैसा सर्कुलेट हो रहा है ये दिखाएगा कि आपकी इकोनॉमिक ग्रोथ होगी या नहीं होगी। मार्केट में पैसा सर्कुलेट होने का मतलब क्या, अगर मान के चलिए इंटरेस्ट रेट कम है, इंटरेस्ट रेट कम है यानी कि उतना ज्यादा लोग क्या करेंगे, लोन लेंगे। अब लोन दो तरीके से लिए जा सकते हैं, क्या है, एक इन्वेस्टमेंट के भी लिया जा सकता है, दूसरा कंजम्पशन के लिए भी लिया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर इंटरेस्ट रेट कम रहेगा, मैं कहूंगा यार टाटा नेक्सॉन लेनी है, उससे बढ़िया क्या करा जाए, उससे बढ़िया ले लिया जाए, क्या नाम है, वो ले लिया जाए, फॉर्च्यूनर ले ली जाए, हैरियर ले ली जाए, क्योंकि इंटरेस्ट रेट कम है, भर देंगे ईएमआई, है ना, ऐसा करा जा सकता है। दूसरा क्या है, अगर इंटरेस्ट रेट कम होगा, यार सुनो मेरी बात, दो लाख का लोन उठाओ, एक कहीं पर मोमोज की रेडी डाल देते हैं। आप यकीन मानो आजकल मोमोज की रेडी में बहुत तगड़ा बिजनेस चल रहा है। मतलब इन द इन सेंस आप ये समझिए कि इंटरेस्ट रेट जब कम होता है तो उसके कारण में क्या होता है, जो आपके लेंडिंग रेट, लेंडिंग जो अपॉर्चुनिटीज हैं, जो लोन करने की जो अपॉर्चुनिटीज हैं वो बढ़ जाती हैं और मार्केट में पैसा सर्कुलेट होता है। लेकिन इससे समस्या क्या आती है, ये कहा जाता है जितना ज्यादा मार्केट के अंदर मनी सप्लाई होगा उतना ज्यादा चांसेस रहते हैं मार्केट के अंदर में इन्फ्लेशन के। अब इस समय जो हमारे देश के अंदर में जो इन्फ्लेशन है वो मनी सप्लाई के कारण में इन्फ्लेशन नहीं है दोस्त। जो इन्फ्लेशन इस समय पर हो रहा है वो अदर फैक्टर्स के कारण में हो रहा है, जैसे रशिया यूक्रेन वॉर के कारण में ऑयल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, चाहे वो एडिबल ऑयल हो, पाम ऑयल जिसको बोलते हैं, चाहे वो क्रूड ऑयल हो, दोनों के प्राइसेस क्या हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं। यानी कि जो खाने पीने के अंदर में जो तेल इस्तेमाल किया जाता है उसके कारण में खाने पीने का सामान महंगा हो रहा है। अब जो ट्रांसपोर्ट के लिए पेट्रोल डीजल यूज किया जाता है वो महंगा हो रहा है, तो जो सामान उस पर लाद कर लाया जा रहा है वो भी महंगा हो जाएगा। सप्लाई साइड में कोविड नाइनटीन के कारण में उसके कारण में महंगाई है। उस महंगाई के कारण में क्या हुआ, आरबीआई जो दादा है हमारे, उनके पास में मैंडेटरी है कि भैया महंगाई जो है चार परसेंट रहनी चाहिए आइडियली। क्या रहनी चाहिए, चार परसेंट आइडियली रहनी चाहिए।
लेकिन कम होते होते कितना चला जाए, दो चला जाए, कोई दिक्कत नहीं। ज्यादा होते होते कितना चला जाए, छह चला जाए, कोई दिक्कत नहीं। यानी कि चार आइडियली होना चाहिए, प्लस माइनस टू होना चाहिए। लेकिन आपको पता है इन्फ्लेशन कितना पहुंच गया, सात पहुंच गया, दस पहुंच गया। अब क्या हुआ, तुरंत एक्शन के अंदर में आ गए, आनन फानन के अंदर में। अब जैसे ही एक्शन के अंदर में आए, आरबीआई ने कहा कि अब हम क्या करेंगे भाई साहब, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग बैठी है, हम छह लोग बैठेंगे जिसमें तीन लोग आरबीआई के होंगे और तीन लोग सरकार के होंगे। छह लोगों की मीटिंग बैठेगी जो किसी कानून के तहत में, यानी कि स्टैट्यूटरी बॉडी के तहत में बनी है, वो बैठेंगे और डिसाइड करेंगे किसके ऊपर में, रेपो रेट के ऊपर में, रिवर्स रेपो रेट के ऊपर में, किसके ऊपर में और करेंगे आपका, अ, CRR, cash reserve ratio, SLR, statutory liquidity ratio, इनके ऊपर में डिसाइड करेंगे। अब ये सारी चीजें जैसे ही बढ़ाएंगे उसके बाद में क्या हो जाएगा, जो इंटरेस्ट रेट हैं वो बढ़ जाएंगे। क्या होंगे, इंटरेस्ट रेट बढ़ जाएंगे। अब जैसे इंटरेस्ट रेट बढ़ा क्या होगा, लोन कम मिलने लग जाएंगे। यानी कि मेरे को जब लोन मिल रहा है वो महंगा मिलने लग जाएगा, तो मैं लोन कहूंगा थोड़ा सा अवॉइड करते हैं। अब क्या होगा, इसके कारण में इन्वेस्टमेंट एंड कंजम्पशन दोनों के ऊपर में क्या पड़ता है, इंपैक्ट पड़ता है, और अल्टीमेटली किसके ऊपर में असर करते हैं, हमारे इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर में असर करते हैं। तो यही कहने की कोशिश कर रहे हैं, despite inflation credit condition must remain supportive to real economy. Credit support session बंद कहां किया है दोस्त, एक सेशन के अंदर में कल नहीं हुआ, रीजन साथ में बताया दोस्त कि क्या नाम है, इतना समय नहीं मिला मुझे, बंद कहां कर दिया यार, एक सेशन, एक सेशन के अंदर में नहीं हुआ, उसको आप उससे पिछले वाले सेशन में तो जाओ भाई, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। तो प्लीज इस चीज को इंश्योर करिए जो आपको मैं समझा रहा हूं। तो ये बहुत ज्यादा लोग स्पेकुलेट कर भी रहे हैं कि क्या हमारी जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की जो अप्रोच होती है वो सही है भी या नहीं। अब देखिए मैं आपको कितनी बार समझाऊं, इस टॉपिक को थोड़ा सा प्रिपेयर करके जाना, यहां से क्वेश्चन आएगा। जब जब आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग होती है तब तब ये कहा जाता है कि क्या हमारी मॉनेटरी पॉलिसी जो एग्जैक्ट टारगेट है उसको अचीव कर पा रही है या नहीं कर पा रही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज इस पॉइंट को नोट कर लीजिएगा। एग्जाम के अंदर में क्या होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके लिए। मैं सच बता रहा हूँ, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के ऊपर में क्वेश्चन आएगा आपके लिए, क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ये कहा जाता है जो डिसीजन लेती है जिसके कारण में रेट क्या होते हैं, बढ़ते हैं, इसके इंटरेस्ट रेट, वो क्या होता है, अ, सबसे ज्यादा इंपैक्ट किसके ऊपर में पड़ रहा है, ठीक है, ठीक है, मतलब कम, बहुत कम, मतलब आप ये देखिए ना, जब क्रेडिट कंडीशन कम हो जाएंगी, क्रेडिट मिलना कम हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी, तो उसके कारण में इकोनॉमिक ग्रोथ क्या हो जाती है, थोड़ी सी कम हो जाती है, ठीक है।
ठीक है, क्लियर है, ये समझिए, क्योंकि हम इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना चाह रहे हैं। अब एक और चीज़ समझिएगा दोस्त, गर्व जी आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा, आप ये चीज़ समझने की कोशिश करिए, हॉकिश के अंदर में हम क्या कर रहे हैं, हॉकिश जो मॉनेटरी पॉलिसी है उसके अंदर में हम इंटरेस्ट रेट को बढ़ा रहे हैं, यानी कि मार्केट के अंदर में मनी सप्लाई को हम क्या करना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं। अब जब मार्केट के अंदर मनी सप्लाई कम होगा, इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहे हैं, तो आप, मैं, मैं आपको पर्सनल एग्जांपल दे रहा हूं ना, मैं आपको पर्सनल एग्जांपल दे रहा हूं कि जैसे मैं जब गाड़ी लेने के लिए गया <coughs> तो जब मैं बैंक में बात कर रहा था तो उन्होंने मेरे को क्लियर कट बोला, अभी आपको पता होगा सर पिछले महीने मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई थी, रेपो रेट बढ़ गया है, उसके कारण में इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, अब इंटरेस्ट रेट बढ़ गया तो इसलिए फला फला आपकी ईएमआई बनेगी। अब जब ईएमआई की बात आई तो यानी कि मैं क्या करूंगा, जो कंजम्पशन है मैं क्या करूंगा उसके प्रति थोड़ा सा सजग हो जाऊंगा, क्या मुझे इस इंटरेस्ट रेट पर मुझे सामान लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। यानी कि जब इंटरेस्ट रेट बढ़ता है, जब हॉकिश मॉनेटरी पॉलिसी होती है जिसके कारण में आप क्या करते हैं, आप इंटरेस्ट रेट को बढ़ाते हैं, तो ये ह्यूमन का जो कंजम्पशन बिहेवियर है, क्या कंजम्पशन बिहेवियर है, उसको तो चेंज करता ही है, साथ में जो प्राइवेट इन्वेस्टर्स होते हैं उनके बिहेवियर को भी चेंज करता है। ठीक है, क्लियर क्लियर। तो प्लीज याद करिएगा, नोट करते रहिएगा कि जब हम इंटरेस्ट रेट को बढ़ा देते हैं तो अल्टीमेटली वो इंपैक्ट करना शुरू कर देता है हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ को। ठीक है, क्लियर। तो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की किसकी जिम्मेदारी है? आरबीआई की जिम्मेदारी। किसकी? आरबीआई की जिम्मेदारी है, और हमें ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। ये कहीं ऐसा ना हो जाए कि हम इन्फ्लेशन को तो कंट्रोल करते रह जाएं, लेकिन अल्टीमेटली हमारा नुकसान हो जाए हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ को। और इकोनॉमिक ग्रोथ को अगर नुकसान होता है तो क्या होगा, हमारी जीडीपी को भी नुकसान होगा, जॉब अपॉर्चुनिटीज को भी नुकसान होगा। क्लियर है? और जैसे आरोप यही तो लगता है ना कि आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर में हम जैसे ले रहे हैं, ठीक है, जैसे आप आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर में आपने रेट तो बढ़ा दिया, लेकिन जब हम बात करते हैं इन्फ्लेशन की, तो जब हम कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की बात करते हैं, सीपीआई की बात करते हैं, हम डब्ल्यूपीआई की बात करते हैं, तो याद रखिएगा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या है, बहुत मेजर रोल प्ले करता है। इसी के बेसिस पर आरबीआई क्या करता है, डिसीजन लेता है, है ना, आरबीआई डिसीजन लेता है, बिल्कुल सही बात है। अब कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को जब हम खोल कर देखते हैं तो उसके अंदर में ज्यादा वेटेज किसके पास में है, आपके वेटेज है खाने पीने के सामान पे। ये कहा जाता है कि आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी इसके प्राइस कम नहीं कर पाएगी क्योंकि इसका लेना देना कैसे एग्रीकल्चर प्रोडक्शन से, मानसून से, इन्फ्लेशन से, मतलब क्या नाम है आपके इरिगेशन सिस्टम से, स्ट्रक्चरल चेंजेस से, इनसे लेना देना है। तो वो ये कहते हैं कि हमारे यहाँ पर जो मेन कल्प्रिट है महंगाई का वो फूड एंड बेवरेजेस हैं, फूड वाला जो वेटेज है। ठीक है, समझ रहे हैं? ठीक है, हाँ वो भी होगा, वो भी होगा, बट वो फिर आप एक चीज देखिए ना, आप हर चीज में डाउन पेमेंट नहीं होती, इन्वेस्टमेंट में डाउन पेमेंट नहीं होती, ठीक है, इन्वेस्टमेंट डाउन पेमेंट नहीं होती, तो वहां पर क्या होगा, अगर वहां पर उसको हम क्वांटिटेटिव क्वालिटेटिव मेजर्स के अंदर में लेते हैं, कई बार करते हैं, उस तरीके से भी करते हैं, ठीक है, क्लियर। तो प्लीज याद रखिएगा।
ठीक है, क्लियर। तो प्लीज इस चीज को समझ में आ गया कि इन्फ्लेशन और इसके बीच में रिलेशन एक, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। किसी को कोई डाउट? किसी को कोई डाउट? तो वो यही कहने की कोशिश करें इन शॉर्ट कि भले ही आप इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की कोशिश करें, बट जीडीपी भी, इकोनॉमिक ग्रोथ भी हमारे लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। सेम एज इट इज जैसे फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने बोला था कि भाई साहब हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है इस समय पर, इकोनॉमिक ग्रोथ है रादर देन आपका इन्फ्लेशन। ठीक है, next article, should there be a panel to appoint election commissioners? पढ़ा हुआ टॉपिक, ठीक है, बड़ा ही आ, मजेदार टॉपिक ऑलरेडी। क्या चल रहा है भाई? कुछ नहीं चल रहा, चल ये रहा है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर में जो दो इशू हैं उनके ऊपर में टॉपिक चल रहा है। एक इशू चल रहा है कि जो CEC, chief election commissioner and election commission की जो कमिश्नर की जो अपॉइंटमेंट होती है उसके लिए कौन से पर्सन होने चाहिए, उनकी क्वालिफिकेशन क्या है, ये सबसे बड़ा मेजर कंसर्न है। क्योंकि अभी रिसेंट एक ये डिस्कशन देखा गया कि एक आईएएस ऑफिसर जो क्या कर रहे थे, सेक्रेटरी हैं गवर्नमेंट के अंदर में, यूनियन गवर्नमेंट के अंदर में, उनको वीआरएस दिलवाया जाता है या वो लेते हैं, और उसके बाद में क्या होता है, वो उनको अगले ही दिन इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त कर दिया जाता है। क्योंकि हमारे यहां पर दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में इनकी क्वालिफिकेशन के बारे में कोई जिक्र नहीं है। सिर्फ यह है कि 324 ये कहता है कि पार्लियामेंट के पास में जिम्मेदारी है कि कोई एक्ट पास करें जो वो प्रोसीजर क्या होना चाहिए अपॉइंटमेंट का, क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए अपॉइंटमेंट की, ये सब चीजों से रिलेटेड एक एक्ट पास करें। भैया अब तो 75 साल हो गए हम आजाद हुए और कॉन्स्टिट्यूशन को बनाए हुए 72 साल हो चुके हैं, लेकिन अभी भी हमें ये नजर आता है, क्या नजर आता है कि अभी तक गवर्नमेंट ने, पार्लियामेंट ने कोई लॉ पास नहीं किया है, जिसके कारण में हो क्या रहा है कि election commissioner, chief election commissioners वो अपॉइंट कर दिए जा रहे हैं। तो क्या उसके लिए कोई क्वालिफिकेशन, कोई क्राइटेरिया, कोई प्रोसीजर डिसाइड होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? पहला पॉइंट तो ये प्रश्न है। दूसरा प्रश्न ये आ रहा है कि सीईसी जब रिमूव होंगे, हमारा संविधान ये कहता है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अगर रिमूव करना होगा तो उसके लिए जैसे सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव किया जाता है वैसे उनको रिमूव किया जाएगा, यानी कि उनको क्या दिया जाता है, प्रोटेक्शन दिया जा रहा है, जिससे वो अपना काम बिल्कुल ईमानदारी से बिना पार्शियलिटी के कर सकें। लेकिन जब इलेक्शन कमिश्नर्स की बात आती है, अभी कितने हैं, एक सीईसी प्लस में दो इलेक्शन कमिश्नर, उनको कोई ऐसा सिक्योरिटी का टेन्योर नहीं है, यानी कि उनको हटाते समय पर सिर्फ और सिर्फ सीईसी साहब ये कह दें कि हाँ जी ये वाले को हटा दो, तो प्रेसिडेंट क्या करेंगे, हटा देंगे, यानी कि सिक्योरिटी का टेन्योर की सिक्योरिटी नहीं है। तो इस समय पर आरोप ये लग रहा है कि गवर्नमेंट ज्यादातर उन लोगों को, ठीक है, ठीक है, क्या है, उन लोगों को क्या कर रहे हैं, अपॉइंट करते हैं, किसको, इलेक्शन कमिश्नर के रूप में, जिनके पास टाइम बहुत कम रहता है, पहली बात, जो उनके लिए क्या है थोड़े से फेवर्ड रहते हैं, वो बात। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर प्राइम मिनिस्टर भी आपके सामने आ जाए तो भी आपको झुकना नहीं है, आप अपनी बात को लेकर आगे बढ़ते रहिए, लेकिन ये होता नहीं है। ज्यादातर हमने देखा गया कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पर होते हैं उनसे उम्मीद की जाती है न्यूट्रलिटी की, कि एटलीस्ट उस कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पर जाने के बाद में आप भले किसी आइडियोलॉजी को बिलोंग करते हो, लेकिन आपके पास में वहां पर जाने के बाद एक कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी आ चुकी है, आपको इंपार्शियल वे में काम करना है, ये नहीं देखना कि ये पॉलिटिकल पार्टी, ये गवर्नमेंट, इसने मेरे को अपॉइंट किया है। क्योंकि इलेक्शन कमीशन जो है दोस्तों, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, वो इलेक्शन कराता है इंडिया के अंदर। अब इलेक्शन दोस्तों किस समय पर होगा, टाइमिंग क्या होगी, क्या वो फेवरेबल टाइमिंग है? फॉर एग्जाम्पल मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को फॉर एग्जाम्पल मान लो कहीं बहुत इंपॉर्टेंट समिट में जाना हो और वो कोलाइड कर रहा हो किसके साथ में, इलेक्शन फॉर कमिंग इलेक्शन के साथ में, डेट के साथ में। अब मैं इलेक्शन कमिश्नर हूं, मैंने कहा यार प्राइम मिनिस्टर मोदी जी चले जाएंगे तो उसके कारण में क्या होगा, यहां पर प्रचार नहीं हो पाएगा, तो क्या करना चाहिए, हमें डेट को शिफ्ट कर देना चाहिए। तो ये क्या है, ये क्या है, कमिटेड कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन मानी जाए। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है। तो ये कहा जा रहा है कि क्या है, इंडिपेंडेंट होना चाहिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को, और उनको इंडिपेंडेंट वे में काम करना चाहिए, ना कि उनको ये देखना चाहिए कि उनको कौन अपॉइंट कर रहा है। और इसके लिए क्या करना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है इसके लिए हमें यह इंश्योर करना पड़ेगा कि जो इलेक्शन कमिश्नर्स हैं, सीईसी हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, इनको अपॉइंट करने के लिए कोई ना कोई क्या किया जाए, पैनल बना दिया जाए जिसके अंदर में जुडिशरी भी आ जाए। क्या हो जाए, जुडिशरी आ जाए, स्पीकर आ जाए, अपोजिशन के स्पीकर। कल ही भेजी थी पूरी पीडीएफ, याद कर लो, एपी शाह कमेटी, क्या नाम है, गोस्वामी कमेटी, कितने सारे बताए थे मैंने, वेंकटचलैया जी, सारे के सबने कहा कि हाँ भाई कोई पैनल होना चाहिए, यानी कि कमेटी के रिकमेंडेशंस हैं। लेकिन दूसरी तरफ में सरकार ये कह रही है भाई साहब आप देख लो, आप फिर आ रहे हो हमारे काम में, इंटरफेयर करने लग गए ना, कर रहे हो इंटरफेयर। तो दूसरी तरफ में वो कह रहे हैं कि भाई साहब बहत्तर साल हो गए, अभी तक जब आपने एक्ट पास नहीं किया और हमारे ऊपर में क्या है, संविधान को बचाने की जिम्मेदारी है, तो हम तो सो मोटो लेंगे। यानी कि इस समय पर जो पूरा का पूरा मामला चल रहा है, ये चल रहा है कि क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अंदर में जो अपॉइंटमेंट होती है उसके लिए पैनल एक होना चाहिए, पहला क्वेश्चन मार्क। और दूसरा क्या है, दूसरा ये कहा जा रहा है कि क्या करो, जो इनका टेन्योर है, सिक्योरिटी का टेन्योर है, उसको भी नियुक्त कर देना चाहिए। ठीक है, तो प्लीज याद रखिएगा, एक एक्ट पास किया गया था, election commission condition of services और election commission and transaction of business act 1991, उसका सेक्शन 4 ये कहता है 6 साल और 65 साल। ठीक है, ये उसके याद रखिएगा। किसी को भी इससे रिलेटेड अब डाउट नहीं होना चाहिए, किसी को भी इससे रिलेटेड अब डाउट नहीं होना चाहिए मेरे बच्चे। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल जो ऑलरेडी हमने पढ़ा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आशुतोष जी, कल ही हमने इसके बारे में बात करी थी कि इलेक्ट, इलेक्टोरल प्रोसेस कैसा होना चाहिए। एज ए प्राइम मिनिस्टर वो नहीं जा रहे दोस्त। देखिए एक चीज समझिए, हमारे यहां पर जैसे हम बात करते हैं कि कोई एमपी है और वो प्राइम मिनिस्टर भी है, तो अगर हम यहां पर बात करते हैं, इस चीज की बात कर रहे हैं कि अगर प्राइम मिनिस्टर कहीं पर प्रचार करने जा रहे हैं तो प्राइम मिनिस्टर होने से पहले वो उस उस पार्टी के क्या है, क्योंकि हमारे यहां पर क्या है, डिफेक्शन, एंटी डिफेक्शन, सारी चीजें हैं ना। तो यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट किसको बिलोंग कर रहे हैं, किसी पॉलिटिकल पार्टी को बिलोंग कर रहे हैं। और इसको हम क्या कर रहे हैं, देख भी रहे हैं, समझ भी रहे हैं, हम ये इस चीज को एग्री भी करते हैं कि हाँ <coughs> वो किसी पार्टी के मेंबर हैं, तभी तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, तभी हमने क्या लगाया है, एंटी डिफेक्शन लगाया कि पार्टी को चेंज नहीं कर सकते। वो जब पार्टी के मेंबर हैं तो कहीं पर अगर वो प्रचार करने जा रहे हैं तो एज ए पार्टी के मेंबर होने के नाते वहां से जा रहे हैं। अब अगर वो पार्टी के मेंबर होने के नाते जा रहे हैं तो वो प्राइम मिनिस्टर के एम्बिट में नहीं जा रहे हैं। वो बात अलग है कि रियलिटी क्या होती है, कैसे होती है, क्या इंप्लीमेंटेशन होता है, वो चीज अलग है। लेकिन मैं आपको जो समझा रहा हूं उस चीज को समझने की कोशिश करिएगा। ठीक है, जो आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि प्राइम मिनिस्टर अगर अपने पैसे का इस्तेमाल करके, गवर्नमेंट ऑफिशियल अगर अपने पैसे का इस्तेमाल करके इलेक्शन प्रोसेस के अंदर में लगते हैं, ये गलत है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के तहत में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भी इस चीज को कहता है। और अगर ऐसा कहीं पर करते हुए पाया गया तो उनको करप्ट प्रैक्टिसेस के अंदर में रखा जा सकता है। लेकिन ऐसा ये कहा जाता है प्रचार करते समय नहीं होता है। ठीक है, चले, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर। तो चलें नेक्स्ट आर्टिकल, जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी। नेक्स्ट ईयर जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी हमारे पास रहने वाली है। ये आर्टिकल घूम फिर कर आता रहेगा, तो यहाँ पर आप एक चीज़ समझने की कोशिश करिए कि जी ट्वेंटी, यही चीज़ जयशंकर जी भी कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं वर्ल्ड हमें देखेगा और वर्ल्ड को ये पता चलेगा कि इंडिया रेडी है वर्ल्ड को लीड करने के लिए, एंड इवन वर्ल्ड भी रेडी है इंडिया के द्वारा लीड होने के लिए। सबसे पहली बात ये। दूसरी चीज, आपको पता है जी ट्वेंटी के अंदर में हमने बहुत सारे प्रोग्राम्स को प्लान किया है। कुतुब मीनार, फोर्ट वेल्लोर तमिलनाडु के अंदर में, ये पूछ सकते हैं फोर्ट वेल्लोर कहां पर है, फोर्ट वेल्लोर कहां पर है, तमिलनाडु के अंदर में है। गोलकोंडा फोर्ट कहां पर है आपका, हैदराबाद के अंदर में। हाँ, हजारीदौरी पैलेस कहां पर, मुर्शिदाबाद के अंदर में। एंशिएंट पैलेस कहां पर, लेह के अंदर में। इन सब मॉन्यूमेंट्स के अंदर में भी हम क्या कर रहे हैं, कार्यक्रम कर रहे हैं। अब ये चीज क्या कर रही है, हमारा जो हेरिटेज है उसको वर्ल्ड के सामने रख रहा है, तो यानी कि हमारी कल्चरल हेरिटेज को भी ये बढ़ाएगा। दूसरी चीज, जब हेरिटेज जाएगी तो हमारा टूरिज्म भी क्या होगा, इंक्रीज होगा, ये हमारी इकोनॉमी को भी क्या करेगा, बेनिफिट पहुंचाएगा। प्लस में ये एक प्लेटफॉर्म हमें देगा वर्ल्ड के सामने, जहां पर हम ये बात कहेंगे कि वर्ल्ड के लिए एक्चुअल एंड रियल इश्यूज क्या हैं, एक्चुअल एंड रियल इश्यूज क्या हैं, और ये दर्शाने की कोशिश करेगा कि इंडिया वास्तविकता में ह्यूमैनिटी वाले जो इशू हैं उनके ऊपर में डिस्कशन कर रहा है, रादर देन किसी सेक्शन या फैक्शन के बारे में। तो ये सारी की सारी चीजें इसके अंदर में कहा है कि नो डाउट इस समय वर्ल्ड के अंदर में क्या है, बहुत बड़ा चैलेंजिंग इशू चल रहा है, चैलेंजिंग टाइम चल रहा है वर्ल्ड के पॉलिटिक्स के अंदर में, बट इंडिया क्या करेगा इस समय पूरे वर्ल्ड को यूनाइट करने की कोशिश करेगा। ठीक है, चले, ठीक है, तो ये पूरा का पूरा जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है, भारत के पास में है। यही सारी चीजें हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जी ट्वेंटी से भारत के लिए क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, तो आप यहाँ पर ये सारे के सारे डायमेंशन लिखकर चले आएंगे। नेक्स्ट आर्टिकल है manufacturing PMI signals output orders at three month high. बड़ी कॉन्ट्राडिक्टरी चीजें होती है ना सारी की सारी। पीएमआई क्या होता है, परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स। तो याद रखिएगा ये अलग-अलग कंपनीज निकालती हैं, ठीक है, जैसे एच आई एस हो गया, एच एम एस हो गया, आई एच एस हो गया, आई एच एस मार्केट हो गया, एस एंड पी ग्लोबल हो गया, ये सारे के सारे क्या करते हैं, ये निकालते हैं पीएमआई, परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स। ये क्या होता है, मैं हूं, मैं गया मार्केट के अंदर, मंथली एक सर्वे होता है। क्या होता है, मार्केट के अंदर में किया गया एक सर्वे होता है। क्या होता है, सर्वे होता है। और मैं उनसे पूछूंगा कि भाई साहब जो काम आपका चल रहा है वो कैसा चल रहा है, क्या सही चल रहा है या बेकार चल रहा है, क्या आपके यहां पर जो डिमांड है वो बढ़ी है या डिमांड कम हुई है। इन सभी के बेसिस पर हम क्या करते हैं दोस्त, एक डाटा निकालते हैं।
और उसके बेसिस पर बताते हैं कि मार्केट अच्छी चल रही है या बेकार चल रही है। ये हमें पता चला है पीएमआई के माध्यम से, परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स। ठीक है, क्लियर है? तो प्लीज याद रखिएगा परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स क्या होता है। ये ऐसा इंडेक्स जो इकोनॉमिक ट्रेंड को बताता है मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विस सेक्टर के अंदर है। फर्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसे हम बात करते हैं होलसेल प्राइस इंडेक्स की, सिर्फ और सिर्फ उसमें क्या होते हैं, गुड्स काउंट होते हैं। जब हम बात करते हैं किसकी, आपके सीपीआई की, तो ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, वहाँ पर गुड्स प्लस सर्विसेज दोनों को काउंट किया जाता है। तो पूछा जा सकता है कि पीएमआई के अंदर में, यानी कि परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स के अंदर में जो सर्वे किया जाता है उसमें क्या सिर्फ और सिर्फ गुड्स का सर्वे किया जाता है या फिर सर्विस सेक्टर का भी किया जाता है। तो प्लीज याद रखिए मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विस सेक्टर दोनों का क्या किया जाता है, सर्वे किया जाता है। और इस सर्वे के अंदर में डाटा निकाला जाता है और उसको जीरो से हंड्रेड के बीच में रखा जाता है। अगर मान के चलिए पचास से ज्यादा है, जो डाटा निकल रहा है पचास से ज्यादा है, तो हम कहेंगे मार्केट क्या हो रही है, एक्सपेंड कर रही है। और अगर पचास से कम है तो हम कहेंगे मार्केट क्या हो रही है, कॉन्ट्रैक्शन ही उसमें चल रही है, मार्केट के अंदर में अभी हमें क्या है, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। ठीक है, क्लियर है? इसको कोई स्पेसिफिक एनएसओ, सीएसओ इनसे रिलेट मत करिएगा, ये प्राइवेट अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, प्राइवेट अलग-अलग कम-, अ, कमिटी, अ, कंपनीज हैं, उन वो निकालते हैं। जैसे आईएचएस मार्केट एक हो गई, आईएचएस मार्केट एक हो गई, ठीक है। ऐसी दोस्तों क्या हो गया, क्या है आपका, ये देखिए एस एंड पी ग्लोबल हो गया। ठीक है, क्लियर, ठीक है, ठीक है, क्लियर, प्लीज याद रखिएगा इसको। चलें नेक्स्ट टॉपिक है <coughs> विंडफॉल टैक्स। ठीक है, अब इसकी कहानी समझ लो, कहीं पर भी आ जाएगा तो आप बड़े ही तगड़े ढंग से मजेदार तरीके से इसका आंसर कर दोगे। विंडफॉल टैक्स, विंडफॉल टैक्स क्या होता है दोस्तों? आप सभी जानते हैं विंडफॉल एक प्रॉफिट होता है, उस प्रॉफिट के ऊपर में कोई टैक्स लगाया जाए तो उसको हम विंडफॉल टैक्स बोलते हैं। तो हमें पढ़ना पड़ेगा विंडफॉल प्रॉफिट क्या होता है। मेरे दोस्त, विंडफॉल प्रॉफिट को उस प्रॉफिट के रूप में देखा जाता है जहां पर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन के कारण में, एक्सटर्नल कारणों से क्या हो जाए, किसी कंपनी को बहुत ज्यादा प्रॉफिट हो जाए, फायदा मिल जाए। तो यहां पर यह चीज समझने की कोशिश करिए। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि जैसे रशिया एंड यूक्रेन के बीच में क्या होती है, वॉर होती है। कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्टिंग का मतलब क्या, नीचे क्या होना, <clears throat> कम हो जाना, खिंच जाना, किसी चीज का बढ़ना और किसी चीज का एक्सपेंशन का मतलब था फैलना, बढ़ना, फैलाव हो रहा है। कॉन्ट्रैक्शन का मतलब कम होना, सिकुड़ना। ठीक है, तो मैं आपको बता रहा हूं रशिया यूक्रेन की वॉर के कारण में ऑयल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, और ये ऑयल के प्राइसेस पे बढ़ने के कारण में क्या हो रहा है, फॉर एग्जांपल मान लो कोई इंडस्ट्रीज लगी हुई है क्रूड ऑयल के ऊपर में, उनको क्या हो रहा है, बहुत ज्यादा प्रॉफिट हो रहा है, रेट बढ़ रहे हैं, प्रॉफिट लगातार धड़ल्ले से कमाए जा रहे हैं। यानी कि विंडफॉल प्रॉफिट ये कहा जाता है कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन के कारण में अगर किसी को एक्स्ट्रा प्रॉफिट होता है उसके ऊपर में हम क्या करेंगे, टैक्स लगाएंगे। क्या लगाएंगे, टैक्स लगाएंगे। तो सरकार ने ये टैक्स लगाया था, अभी उन्होंने उसको क्या किया है, रिवाइज कर दिया है। जैसे उन्होंने किसके ऊपर में लगाया था, जो क्रूड ऑयल कंपनीज हैं उनके ऊपर में लगाया था, एट रुपये पर लीटर, दस रुपये पर लीटर ऐसे लगाया था। उसको कहा उन्होंने थोड़ा थोड़ा हम क्या करेंगे, कम कर देंगे। तो प्लीज़ याद रखिएगा विंडफॉल टैक्स, विंडफॉल प्रॉफिट ये क्या होता है, तो उसकी डेफिनेशन अगर आप देखो, विंडफॉल टैक्स क्या होते हैं, वो टैक्स जो प्रॉफिट के ऊपर में लगाए जाते हैं, कंपनी जो प्रॉफिट वो डिराइव कर रहे हैं कहां से, अनप्रेसिडेंटेड इवेंट से। For instance energy price rise हो गया अगर रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट के कारण में, इस कारण से उनको जो प्रॉफिट हो रहा है उसके ऊपर में हम क्या करेंगे, टैक्स लगाएंगे, उसको बोलेंगे हम विंडफॉल टैक्स, ठीक है। लेकिन इसका नुकसान भी है, एक तरफ में गवर्नमेंट को तो फायदा हो रहा है कि उनको क्या मिल रहा है, पैसा मिल रहा है, है ना, लेकिन नुकसान क्या है, ये आरोप लगा कि ऐसे अगर टैक्स लगाते रहेंगे तो उसके कारण में जो फ्यूचर इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, प्राइवेट एंटिटीज को क्या चाहिए, बेनिफिट चाहिए। वो कह रहे हैं जब सिचुएशन खराब होती है कहीं पर तब तो हमें नुकसान तो झेलना पड़ता है, तब तो सरकार नहीं आ जाती अरे तुम्हें तो बहुत ज्यादा जरूरत से ज्यादा नुकसान हो गया, चलो लो लो ये तुम्हारा टैक्स कम कर देते हैं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आ जाओ। लेकिन जब हमें बहुत ज्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्रॉफिट हो रहा है तब आप आ गए हो कि लो जी आपके ऊपर में टैक्स लगेगा। तो ये क्या होगा, इसके कारण में जो इन्वेस्टमेंट है फ्यूचर की वो क्या होगी, कम होगी। फ्यूचर की जो कंपनीज है वो थोड़ा सा स्पेक्यूलेटिव हो जाएंगी, ये सब चीजें हैं। <clears throat> ठीक है, ठीक है, क्लियर। तो विंडफॉल टैक्स प्लीज याद रखिएगा, एग्जाम के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आर्टिकल है how will global layoffs impact India, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको आप, आप में से कोई इसको एथिक्स से कनेक्ट कर पाओगे क्या? एथिक्स से बहुत इजीली और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट तरीके से क्या किया जा सकता है, कनेक्ट किया जा सकता है। अभी बताता हूं, बड़ा इसको आप आज इसको इतने अच्छे तरीके से रिलेट करोगे आप, मजा आ जाएगा आपको। एथिक्स के साथ तो कनेक्ट करेंगे, जीएस पेपर टू के साथ भी कनेक्ट करेंगे और इकोनॉमी के साथ भी कनेक्ट करेंगे, जीएस पेपर थ्री के साथ भी हम कनेक्ट करेंगे। आप सभी जानते हैं कि ग्लोबल लेवल पर, मास लेवल पर ले ऑफ चल रहे हैं, यानी कि नौकरी से फायर करना, नौकरी से निकालना, ये सारी चीज़ें चल रही हैं। तो अगर इकोनॉमी के लेवल पर देखा जाए तो इंडिया के अंदर में क्या असर पड़ेगा? सबसे पहली बात तो इंडिया के ऊपर में ही असर पड़ेगा, क्योंकि इंडिया आईटी सेक्टर के अंदर में चीज़ें बहुत सारी क्या करता है, एक्सपोर्ट करता है। क्या करता है, एक्सपोर्ट करता है। और अगर मान के चलिए एक्सपोर्ट जब करता है, सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट करते हैं, सिस्टम एक्सपोर्ट, बहुत सारी चीज़ें एक्सपोर्ट करते हैं, तो अगर मान के चलिए अगर रिसोर्सेज वो कम होंगे तो डिमांड भी कम होगी और उसके कारण में ये इंपैक्ट एक तरीके का पड़ सकता है। मैंने एक एक इंपैक्ट बताया। दूसरा, अगर इंडिया के अंदर में देखा जाए दोस्तों, तो इंडिया के अंदर में जो फ्यूचर इन्वेस्टमेंट है उसके अंदर में भी असर पड़ेगा।
क्योंकि ऐसे मास लेवल के जो ले ऑफ होते हैं वो आपके जो इन्वेस्टमेंट होती है उसके ऊपर में भी असर डालते हैं। मार्केट का जो सेंस है, मार्केट के बारे में जो बातचीत है, वो चीज़ें डालते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। तीसरी चीज़ इसको दोस्तों मैं अगर कनेक्ट करने की कोशिश करूं इंडिया से तो आप कनेक्ट कर सकते हो क्या? यहां पर इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट और बढ़ेगा। अब आप सबके सब कहेंगे कैसे? सिर्फ नौकरी से निकाल देना उसके कारण में अनएम्प्लॉयमेंट नहीं। यहां से दोस्तों एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट, कनेक्ट करिएगा। हम ये कोशिश करते करते मरे जा रहे हैं, थके जा रहे हैं कि आप धीरे धीरे क्या करिए, जो रिलायंस है गवर्नमेंट जॉब के ऊपर में, उससे शिफ्ट करना शुरू करिए धीरे धीरे किसके ऊपर में, आप प्राइवेट इंडस्ट्रीज के अंदर में। लेकिन अगर ऐसे इंसिडेंसेस अभी भी आप चले जाइए शादी ब्याह के लिए कहीं पर, चाहे पियोन की नौकरी हो लेकिन सरकारी हो, क्योंकि वहां पर क्या कहा जाता है, जॉब सिक्योरिटी वाला कंसर्न। प्राइवेट के बारे में कहा जाता है, प्राइवेट भले ही जितनी मर्जी सिक्योर हो, लेकिन मार्केट में सोसाइटी के अंदर में नोशन यह है कि कभी भी निकाल दिया जाएगा। तो इस कारण से दोस्त, इसके कारण में यहां पर क्या होगा, जो शिफ्ट होगा वो हमें देखने को मिलेगा, और उस शिफ्ट के कारण में लार्जर पर्सपेक्टिव में और फर्दर अनएम्प्लॉयमेंट हमें देखने को मिल सकते हैं। ये भी एक बहुत बड़ा, देखिए पूरा हालत खराब हो गई ह्यूमन बिहेवियर सोसाइटी के अंदर में इस पर्सपेक्टिव को चेंज करते करते। लेकिन अगर दोबारा से हो जाएगा तो यानी कि जो भी हमने तरक्की करी थी थोड़ा बहुत, वो पीछे की तरफ आ गए। देखिए बहुत बड़ा मेजर कंसर्न है। जो ये कह रहे हैं ना, इस आर्टिकल को सिर्फ इन्होंने यहीं पर ही डिस्कस किया है, सिर्फ और सिर्फ और यहीं पर ही डिस्कस किया है कि ये इंडिया को इंपैक्ट कैसे करेगा, इंडिया के एक्सपोर्ट पे, इकोनॉमी के लेवल पे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे असर करेगा। आप अगर जानना चाहो तो आप ये भी कह सकते हो कि क्या नाम है, भारत के रेमिटांसेस के ऊपर में असर पड़ेगा। अगर ले ऑफ के अंदर इंडियन भी हैं तो उनके रेमिटांसेस के ऊपर भी असर पड़ेगा, इंडियन डायस्पोरा के ऊपर में असर पड़ेगा। लेकिन डोमेस्टिक लेवल पर आए हैं अगर हम, अभी ये तो आप सभी से बाहर जाके विदेश जाके बात करो, डोमेस्टिक लेवल पर आओ, फॉर एग्जाम्पल इन्होंने एग्जाम्पल दिया है लेकिन उन्होंने खुल के एग्जाम्पल नहीं दिया, मैं खुल के बात करूंगा। आप एक X Y Z edtech company का नाम लीजिए, उन्होंने क्या किया, एकदम से 2000 लोगों को, इवन एक स्टेट के अंदर में एक सेटअप है वहां पर क्या किया, उसको तुरंत उन्होंने फायर कर दिया, सारी चीजें कर दी। नेक्स्ट दो दिन के अंदर में वो एक लेटर, उनके सीईओ साहब लेटर लिखते हैं, लेटर लिख के कहते हैं कि ऐसा ऐसा ऐसे सिचुएशन के अंदर मुझे करना पड़ा। लेकिन तीसरे दिन वो क्या करते हैं, मेसी जी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त कर देते हैं, क्रिकेट के अंदर में इन्वेस्ट करना है। यहां से कंसर्न आता है एथिकल कंसर्न।
क्या एम्प्लॉयमेंट रिलेशन हमारे इंडिया के अंदर में सिर्फ और एक सिर्फ मेयर एक एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय वाला रिलेशन है? नहीं, उसके साथ में सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस भी जुड़ी हुई हैं दोस्त। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, ठीक है, जैसे मैं एग्जांपल दूं आपको, आप यहां पर एक चीज कनेक्ट करिएगा। एक कोई फ्रीलांसर है, वो भले ही 5 करोड़ रुपए महीने के कमा लेता हो, फ्रीलांसर है, किसी के लिए फिक्स जॉब नहीं है, फ्रीलांसिंग काम मिला कर लिया। और एक है जो फिक्स जॉब है, उनकी 1 लाख रुपए सैलरी है। तो फिक्स्ड वाले के प्रति ज्यादा सोसाइटी के अंदर में क्या रहेगी, सिक्योरिटी रहेगी। Socio economic condition, social level पर उनका जो एक्सेप्टेंस है वो ज्यादा रहेगा रादर देन यहां पर। तो ये एथिकल इश्यूज भी हैं। क्या है, एथिकल इश्यूज भी हैं कि अगर कोई सर्व कर रहा है तो क्या वो, कई सारे लोग कहते हैं कि हम तो जी मॉनेटरी बेनिफिट पहुंचा तो रहे हैं, 3 महीने की सैलरी दे देंगे, 4 महीने की सैलरी देंगे, बट दोस्त जो एक सिक्योरिटी है, सेंस ऑफ सिक्योरिटी, उसको आप कैसे कंपनसेट करेंगे, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है? इसके पीछे, सॉल्यूशन के पीछे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उस चीज को भी हमें समझना पड़ेगा। ओवर हायरिंग कह लीजिए, मास हायरिंग कह लीजिए, या फिर इन्वेस्टमेंट के लिए अपने आप को और ज्यादा क्या करना, बड़ा दिखाना, ये एक बहुत बड़ी परेशानी है, ये बहुत बड़ी परेशानी है। दरअसल क्या हो रहा है, आजकल की कंपनीज, स्टार्टअप, जो नए नए स्टार्टअप हैं, वो क्या कर रहे हैं, मार्केट के अंदर में इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना चाह रहे हैं। अब जब इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना चाहेंगे तो वहां पर परेशानी क्या होगी, उनको मार्केट के अंदर में दिखाना होता है कि हम बहुत बड़ा एक सेटअप है, हमारा बहुत बड़ी एक चीज है, सारी की सारी चीजें हैं। अब उसके लिए वो क्या करते हैं, बहुत एक्स्ट्रा लेवल पर हायरिंग कर लेते हैं, यानी कि कहते हैं ना जैसे फूल के गुब्बारा हो जाना, वो कर लेते हैं। यानी कि बिना प्लान्ड वे में, बिना सस्टेनेबिलिटी को चेक किए कि आपकी क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, आपके यहाँ पर कितनी 10 साल में आप अपने आप को कहाँ देखते हैं, 20 साल में अपने आप को कहाँ देखते हैं, वो सब चीज़ें सोचे बिना आप क्या करते हैं, यहाँ पर ये सारी की सारी चीज़ें मास लेवल पर हायरिंग करते हैं। बट कुछ समय के बाद में हमें रियलाइज होता है कि ये सस्टेनेबल नहीं है, फिर आप क्या करते हैं, मास लेवल पर फायरिंग करते हैं। लेकिन इसके अंदर में जो मैटर ऑफ कंसर्न है वो ये नहीं है कि आपने मास फायरिंग करी या क्या करा, ये आपका गलत डिसीजन है और किसको झेलना पड़ा, दूसरे वाले को झेलना पड़ा, ठीक है। तो ये प्लीज याद रखिएगा, ले ऑफ इंडिया को इंपैक्ट कैसे करेगा, इकोनॉमिकल लेवल पर भी करेगा, फाइनेंशियल लेवल तो है ही, इंडिविजुअल लेवल पर, सोशो इकोनॉमिक कंडीशन भी, एम्प्लॉयबिलिटी भी, बिहेवियरल चेंज भी, ये सब चीज़ों के ऊपर भी असर पड़ेगा, ठीक है। क्लियर है? ठीक है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है। आशी, क्वेश्चंस कभी भी यूपीएससी में रिपीट नहीं होते, ट्रेंड और कॉन्सेप्ट रिपीट होता है बस। ये क्लियर है, क्लियर है। तो ये सारी की सारी चीजें आई थिंक बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होगा। हमने एक डायमेंशन को देखिए, एथिकल, फाइनेंशियल, सोशल, सारी चीजों से हमने कनेक्ट कर लिया। चलें तो पहला क्वेश्चन देखते हैं सभी के सभी।
With reference to the Manthan platform consider the following statement. Manthan platform से रिलेटेड फॉलोइंग स्टेटमेंट को देखिए। The development of platform was conceptualised and implemented by NITI Aayog, पहली स्टेटमेंट। दूसरे स्टेटमेंट क्या है? It was launched on India's seventy six independence day. Manthan platform है क्या? मंथन प्लेटफॉर्म एक तरीके से इंडस्ट्री एंड रिसर्च इन दोनों को एक साथ लाने के लिए किया गया है, ठीक है। और 15 अगस्त <laughs> ठीक है, 15 अगस्त 2022 को क्या हुआ, ये चीज लॉन्च की गई है, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, सेकंड स्टेट बिल्कुल सही है, ठीक है। तान्या, 29 नवंबर को दिन कौन सा था? अगर संडे है तो उस दिन संडे के दिन हम सेशन नहीं लेते हैं, और अगर संडे नहीं है तो सेशन लिया है तो उस दिन सब कुछ अवेलेबल होगा। फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है दोस्त? गलत है, टू ओनली, सेकंड सही है इसका, क्योंकि नीति आयोग नहीं, नीति आयोग नहीं, किसने? Office of principal scientific adviser जो है गवर्नमेंट के, उनकी तरफ से इसको लाया गया था। किसको? मंथन प्लेटफॉर्म को। मंथन प्लेटफॉर्म को दरअसल अभी जो है बेस्ट अवार्ड मिला है बेस्ट इनिशिएटिव का, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है, N S, N S E I T के द्वारा। लेकिन प्लीज याद रखिएगा कि ये क्या मंथन प्लेटफॉर्म किसके द्वारा? Office of principal scientific adviser government of India के बीच में किस लिए लाया गया था? इंडस्ट्री एंड साइंटिफिक रिसर्च के बीच में कोलैबोरेशन के लिए, ठीक है, क्लियर है। तो बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड से रिलेटेड है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड से रिलेटेड है। Consider the following statement, it is a state bird of Rajasthan, it is listed as vulnerable on IUCN, ठीक है। अगर 29 को ट्यूसडे है तो फिर तो शेयर किया होगा यार, ऐसा हो ही नहीं सकता है वो ना हो। बाकी मैं फिर भी चेक कर लूंगा, मेरे ख्याल में होगा यार, अवेलेबल होगा, ऐसा नहीं है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, चलिए फटाफट से आंसर दीजिए भाई, भाई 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 भाई। शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, लेकिन फंसना नहीं। आपसे पूछा मैंने, इनकरेक्ट। स्टेट बर्ड है राजस्थान की, बिल्कुल सही बात है, बहुत बढ़िया, लेकिन वो क्या है? It is listed as vulnerable, it is listed as vulnerable on IUCN red list. Vulnerable है क्या? क्रिटिकली एंडेंजर्ड है दोस्त, क्रिटिकली एंडेंजर्ड। सेकंड क्या है? गलत है, फर्स्ट सही आपसे पूछा गया इनकरेक्ट, तो आंसर क्या हो जाएगा? B, two only, two only क्या हो जाएगा? टू, क्योंकि सेकंड स्टेटमेंट गलत है, सेकंड क्वेश्चन गलत है, सेकंड स्टेटमेंट गलत है, तो गलत वाला ही पूछा ना, ठीक है, क्लियर है। तो प्लीज याद रखिएगा राजस्थान में है, इवन राजस्थान के अंदर 95% पॉपुलेशन, वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है 95% में से वो कहाँ पर? राजस्थान में है। राजस्थान का जो आपका डेजर्ट नेशनल पार्क है वहाँ पर नेचुरल हैबिटेट, आपके गुजरात में, महाराष्ट्र के सोलापुर में, कर्नाटका का कौन सा एरिया बेल्लारी और हावेरी, आंध्र प्रदेश के अंदर कुरनूल यहाँ पर है, ठीक है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ठीक है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन है संगाई डियर से रिलेटेड।
संगाई डियर से related. It is found only in Panna national park, it is listed as vulnerable on IUCN red list. ठीक है, बताइए क्या होगा संगाई डियर, संगाई डियर का क्या आंसर होगा इसका, बताइए। संगाई डियर का आईयूसीएन स्टेटस क्या है और कहां पर यह पाया जाता है? कुछ पढ़ाया था मैंने किसी समय पर, याद कर लीजिए सभी के सभी। <clears throat> क्या है, वल्नरेबल है, इंडेंजर्ड है, क्या है ये? ठीक है, बताइए। वाह जी वाह, बी आंसर दे रहे हैं, सी आंसर भी दे रहे हैं लोग, वाह क्या बात है, मजा आ गया भाई, बोथ राइट, वाह जी वाह। संगाई डियर भैया पन्ना नेशनल पार्क आपके एमपी में पड़ जाता है, ठीक है। और संगाई डियर जब जाओगे तो फ्लोटिंग नेशनल पार्क, फ्लोटिंग फुमडीज याद आ रहा है कुछ, लोकतक लेक याद आ रहा है कुछ, केबुल लमजाओ नेशनल पार्क कुछ याद आ रहा है? ये एमपी और वहां का क्या लेना देना भाई, गलत। वल्नरेबल नहीं है, गलत। एंडेंजर्ड है, तो डी इसका करेक्ट आंसर होगा, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो याद रखिएगा कहां पर, मणिपुर, मणिपुर के अंदर में कहां पर संगाई डियर, प्लीज याद रखिएगा, फेस्टिवल ऑफ वननेस के नाम से जाना जाता है, संगाई फेस्टिवल मणिपुर में सेलिब्रेट किया जाता है। मणिपुर के अंदर में कौन सी जगह है आपका, लोकतक लेक के अंदर में कौन सा है, केबुल लमजाओ नेशनल पार्क, वहां पर, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, क्लियर है। तो क्या हो जाएगा, डी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। Next question, Belgaum is part of which of the following state. बड़ा पंगेबाजी हुई थी, गांधी जी का इससे कुछ रिलेशन है, बेलगाम से रिलेटेड कुछ है गांधी जी, बताइएगा कमेंट करके सभी के सभी। कहाँ पर है ये डिस्ट्रिक्ट, कहाँ पर पड़ेगा, कहाँ पर कौन सी जगह पड़ेगा, कर्नाटका, तमिलनाडु, गुजरात, आंध्र प्रदेश, कहाँ पर है? तो याद रखिएगा महाराष्ट्र एंड कर्नाटका के बीच में क्या हुआ था, ठीक है, ठीक है कि ठीक है क्या नाम है, ये पंगा हुआ था कि एरिया कहाँ पर पड़ेगा, और अभी भी चल रहा है डिस्प्यूट। तो ये एरिया कहाँ पर, कर्नाटका में चला गया है, ठीक है, कहाँ पर है, कर्नाटका के अंदर में है। गांधी जी का कुछ लेना देना है, कमेंट करके बताइएगा, ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएनडीपी का प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम एक चल रहा है, उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है कि as a part of initiative UNDP क्या कर रहा है, जनधन अकाउंट किट भी क्या कर रहा है, जो वेस्ट सेग्रीगेशन वर्कर्स हैं, जो वेस्ट को सेग्रीगेट करते हैं, उनको जनधन अकाउंट के किट वो बांट रहे हैं। और इसके साथ में क्या है, जो इनफॉर्मल सेक्टर उसको फॉर्मल सेक्टर लाने में ये कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो बताइए बताइए, ठीक है, बताइए। तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही है, प्लीज याद रखिएगा। जनधन अकाउंट बांटा जा रहा है कि किट दी जा रही है, जिसके कारण में क्या हो, जो, जो सेग्रीगेशन करते हैं, जो कूड़े के ढेर को अलग अलग करते हैं, वो क्या करें, आ, क्या ना करें, इनफॉर्मल से फॉर्मल सेक्टर के अंदर में फाइनेंशियल इंक्लूजन हो। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा C, both statement are correct. ठीक है, तो आई थिंक पांच क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही हुए आप सभी के सभी कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ये बहुत ही शानदार एक अपॉर्चुनिटी है दोस्तों, सक्सेस इन Prelims. आप अपना 2023 का एग्जाम को क्लियर कर रहे हैं अगर चाहते हैं तो इस बैच को ज्वाइन करिए, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। लेकिन कोड आपको क्या यूज़ करना है, P R T live code ही यूज़ करना है। NCERT के बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं, पंद्रह सौ रुपये में आपको NCERT का एक पूरा का पूरा कोर्स, सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो explore and evaluate the impact of work from home on family relationship, 2022 का क्वेश्चन है, 2022 का क्वेश्चन है, बताइए। ठीक है, ठीक है, आप एक बार दोबारा शोएब जी ट्राई कर लीजिएगा, दूसरे माध्यम से करने की कोशिश करिएगा। ठीक है, ये बताइएगा, और बहुत इंपॉर्टेंट है, आंसर दीजिएगा इसका, डेढ़ सौ वर्ड है, 2022 के अंदर में क्वेश्चन आया था। ठीक है, ठीक है, और एक चीज़ और, 1200 लोग हो, सेशन एंड होते होते कम से कम हज़ार दो सौ लोग मान के चलता हूँ, थोड़ा सा टफ एंड रफ है, वो नहीं करेंगे लाइक, लेकिन हम कम से कम हज़ार के आसपास तो पहुँच सकते हैं। और इंस्टाग्राम पर जुड़िए, ट्विटर पर जुड़िए, टेलीग्राम पर जुड़िए, सभी के सभी। जाते जाते एक चीज़ और कहना चाहूँगा, सही समय कभी नहीं आता है, सही समय बनाना पड़ता है। तो पढ़ाई के लिए कभी भी सही समय नहीं आएगा दोस्त। ये मत सोचो कि आने वाले समय पर क्या है, आने वाले समय पर करूंगा, इस समय पर करेंगे, ऐसे करेंगे, वैसे करेंगे। अभी सही समय, आज से पढ़ना, अभी से पढ़ना शुरू करो। ठीक है, मिलते हैं, सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, सारे subject. Okay, bye bye, take care दोस्तों, जय हिंद।